Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आपकी antra बुक का नया पाठ लेकर आई हूँ। जो antra पुस्तक हम पढ़ रहे हैं उसका दसवां अध्याय है हमारा कबीर दास के दोहे। कबीर दास के दोहे से ही हमारा काव्य खंड शुरू होता है। जैसे हमारी antra बुक दो खंडों में विभाजित है, यानी कि शुरू के जो नौ पाठ हैं यानी नौ अध्याय हैं वो हमारे गद्य खंड के अंतर्गत आते हैं। फिर उसके बाद हमारा शुरू होता है यानी दसवें अध्याय से काव्य खंड, कबीर, kabir ke pad। तो कबीर जी के ये जो पद हमारे सामने आए हैं ये इनकी बीजक से लिए गए हैं। इनकी पुस्तक जिनके जितना भी संग्रह है सब बीजक में रखा है, इनकी जितनी रचनाएं हैं सब इनका बीजक में संग्रहित किया गया है, तो ये उसी में से लिए गए हैं। तो ये निर्गुण उपासक रहे हैं जो हमारे कबीर दास है। निर्गुण मतलब ये किसी धर्म जाति को नहीं मानते, किसी भी, किसी भी धर्म जाति को नहीं मानते, बस हर धर्मों की अच्छी चीजों को एक्सेप्ट किया है। इनके जितने भी पद, जितनी भी रचनाएं आप पढ़ेंगे ये देखेंगे आप कि हर धर्मों की बुराई इन्होंने कहीं ना कहीं करी हुई है। उनकी जो गलत बातें हैं, जो खामियां हैं, वो सभी निकाल के रखी हैं। तो उसी तरीके से इसमें भी इन्होंने ये चीजें बताई हैं। साथ ही ईश्वर से जो इनका दूसरा पद आएगा हमारा, उस पद में इन्होंने क्या किया है, ईश्वर से एक प्रेयसी की तरह मिलने का, एक पत्नी से, एक बिछड़े पति से पत्नी मिलती है, उस तरह की जो बेचैनी होती है पत्नी के दिल में, वही बेचैनी ये अपनी अंदर महसूस करते हैं, उसका वर्णन किया है। तो सबसे पहले हम देखते क्या है हमारा पहला पद। पहला पद क्या है, अरे इन दोहुन राह न पाई। तो इसको सबसे पहले हम पढ़ेंगे, फिर लाइन वाइज इसका अर्थ देखेंगे, बाद में इसका प्रसंग, व्याख्या और साथ ही काव्य सौंदर्य भी देखेंगे। तो पहले इसका पढ़ना जरूरी है। हमेशा जब भी आप कोई पद लीजिए, दोहा लीजिए, उसको पढ़ने की कोशिश जरूर करिए। क्यों? इससे आपको पढ़ने की आदत अच्छी होगी। शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स, अलग-अलग लैंग्वेजेस जानने का बहुत, जैसे हिंदी है, हिंदी में भी बहुत तरह की भाषा शैली होती है, सभी को हम समझ पाएंगे। तो क्या दिया है, अरे इन दोहुन राह न पाई, हिंदू अपनी करें बड़ाई, गागर छुअन न देई। वेश्या के पायन तर सोवे यह देखो हिंदुआई। मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाई, खाला के बेटी ब्याह घरई में करें सगाई। बाहर के एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़वाई, सब सखियां मिले जीवे बैठी घर भर करे बढ़ाई। हिंदू की हिंदुआइन देखी तुर्कन की तुर्काई, कहे कबीर सुनो भाई साधो कौन राह है जाई। तो अब देखिए इसमें दोनों ही धर्मों की खामियों को उजागर किया है कबीर जी ने।
अब एक चीज ये ध्यान रखिए कि ये जिस समय लिखा गया उस समय बहुत सारे धर्म नहीं थे, हिंदू मुसलमान रूप मेन थे, क्योंकि हिंदू धर्म में से ही बहुत धर्म उपजे हैं, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, बहुत सारे धर्म हिंदू से ही उपजे हैं। तो मेन जो जिस समय ये सब लिखा गया उस समय मेन दो धर्म थे, इसीलिए उसके बारे में इन्होंने सबसे ज्यादा लिखा है। अब इसका लाइन वाइज अर्थ समझते हैं। क्या है? अरे इन दो की राह ना पाई। तो क्या बोलते हैं? देखो इन दोनों ने ही किसी तरह की राह को अपनाया नहीं है। मतलब हिंदुओं, ये दोनों में कौन है? हिंदू और मुसलमान। हिंदुओं को जो धर्म सिखाता है वो राह भी वो ठीक से नहीं अपना पाए, और मुसलमान को जो उनका धर्म सिखाता है वो भी वो अपने धर्म को ठीक से नहीं अपना पाए। तो वही दिया, अरे इन दो राह न पाई, मतलब इन दोनों ने किसी भी तरह की राह को अपनाया नहीं है। हिंदू अपनी करें बड़ाई, गागर छुअन न दे। अब हिंदू क्या है? हिंदू अपनी बहुत बड़ाई करते हैं, मेरा धर्म ऐसा है, मेरा धर्म ऐसा है, इसमें बड़ी बड़ी बातें हैं। लेकिन एक किसी दूसरे यानी कि हिंदू में ही किसी दूसरे निम्नतर व्यक्ति को अपना बर्तन तक, अपनी गागर तक छूने को नहीं देते हैं। वेश्या के पायन तर सोवे देखो हिंदुआई। और क्या कहते हैं? हिंदू होते हुए भी वेश्या के पैरों, वेश्या के पास जाते हैं और उनके पैरों के तलों को छूते हैं और उन्हीं के पैरों पे पड़े हुए सोए रहते हैं। ये कैसी हिंदुआई है? अब उसके बाद कहते हैं मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाएं। और मुसलमान में जो पीर औलिया हैं, मतलब जो जैसे हिंदुओं में होते हैं धर्म गुरु साधु होते हैं, उसी तरह क्या होते हैं, औलिया होते हैं, पीर होते हैं जो मस्जिद वगैरह में रहते हैं, वो लोग भी मुर्गा और मुर्गी खाते हैं। ये कैसे लोग होते हैं? खाला के केरी बेटी ब्याह घरई में करें सगाई, और अपनी ही मौसी के घर में, अपनी ही मौसी के घर में अपने ही बच्चों की ब्याह कर, उनकी ब्याह कर देते हैं, उनकी सगाइयां कर देते हैं। बा, बाहर से एक मुर्दा लाएं, धोए धाए चढ़ाएं। और बाहर से क्या करते हैं, एक मुर्दा ले आते हैं, अर्थात बाहर से मांस लेकर आते हैं। मरा हुआ हुआ ना तो मुर्दा हुआ, तो बाहर से मरा हुआ लेकर आते हैं, यानी मांस को लेकर आते हैं, और धो धा के जो है उसे बर्तन में चढ़ाते हैं, अर्थात पकाते हैं। सब सखियां मिले जेवन बैठे, घर घर करें बढ़ाई। और क्या कहते हैं, पकाते हैं, और सभी मुसलमानों में होता है ना, एक थाली में लग जाता है, सब खाते हैं। तो वही बोला कि एक साथ सारी सखियां यानी कि सारी घर की स्त्रियां बैठ जाती हैं और उसको खाती हैं, और सभी अपने अपने घरों की बड़ाइयां और बुराइयां करती रहती हैं।
हिंदू की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई। तो अब कबीरदास जी कहते हैं मैंने हिंदू लोगों की हिंदुआई देख ली कि वो अपने धर्म में कितने पक्के हैं, और तुर्क अर्थात मुसलमानों की भी तुर्काई देखी, यानी कि उन लोगों की मुसलमानियत कैसी है, वो अपने धर्म को किस तरीके से पालन करते हैं, मैंने दोनों को ही देख लिया है। कहे कबीर सुनो भाई साधु कौन राह है जाई। अब कबीर बार कहते हैं कि सज्जन व्यक्तियों देखो कि ये लोग किस राह जा रहे हैं, ये किसी भी राह पर नहीं जा रहे, मतलब धर्म की सच्चाई की राह पर इन दोनों में से कोई भी नहीं जा रहा है। तो अब क्या यहां पर दिया है प्रसंग और मूल भाव। मतलब अब प्रसंग क्या क्या मतलब होता है कि ये पद कहां से लिए गए हैं, किसके द्वारा रचित हैं, और एक लाइन में हमें ये समझाना होता है इसके अंदर का भाव क्या है, मतलब क्या फीलिंग आ रही है, हमें ये समझाना होता है। तो क्या दिया है, प्रस्तुत पद, पद कबीर के बीजक संग्रह से उद्धत है। हिंदू एवं मुसलमान दोनों धर्मों में व्याप्त कर्म कांड एवं आडंबरों का विरोध करते हुए कबीर कहते हैं ये दोनों अज्ञानतावश बाह्य कर्मकांडों को वास्तविक धर्म मान बैठे हैं। तो कहने का क्या मतलब है कि जो ये कर्म कांड किए जा रहे हैं, दिखावे के लिए ये सब चीजें की जाए, ये इन्हीं दिखावों को क्या मान बैठे हैं, इसे धर्म मान बैठे, जबकि धर्म ये नहीं है। कबीर जी की नजर में ये सभी धर्म नहीं थे, क्योंकि वो निर्गुण उपासक थे, वो किसी एक धर्म को नहीं पूछते थे, वो जहां से जिस धर्म की जो चीजें अच्छी लगती थी उसे एक्सेप्ट करते थे। तो वही चीज उन्होंने बोला है। धर्म का वास्तविक अर्थ है उचित कर्मों से व्यक्ति एवं समाज का मा, मार्गदर्शन करना। तो धर्म का क्या मतलब है, सही तरीके से व्यक्ति को बताना कि वो क्या चीजें अपनाए, कैसे करे और क्या करे। परंतु ये केवल दिखावा करते हैं, वास्तव में ये दोनों ही पदभ्रष्ट हो चुके हैं। इनका यह ज्ञान अज्ञान परमात्मा की प्राप्ति में बाधक है। और इस तरह के बाह्य आडंबर मतलब दिखावा जो है, ये इन्हें जो है ज्ञान यानी परमात्मा की तरफ नहीं ले जाएगा, ये परमात्मा को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। अब इसकी व्याख्या बिंदु देखेंगे। पहला जो हम जो हमने दोनों पढ़े हैं, हिंदुओं वाला मुसलमान वाला, वो दोनों ही हम समझेंगे। तो यहां क्या दिया है, हिंदुओं के विषय में कबीर का कहना है कि ये वर्ण भेद में विश्वास करते हैं, ठीक है। उच्च वर्ग का व्यक्ति निम्न वर्ग के व्यक्ति को अस्पर्श मानता है, उसे अपने पात्रों बर्तनों को छूने नहीं देता, परंतु स्वयं वेश्यागमन जैसे निम्न कर्म में लिप्त रहता है। तात्पर्य यह है कि हीन कर्मों में लीन है, केवल श्रेष्ठ होने का दिखावा करते हैं। तो मतलब वो बोलते हैं कि मैं बहुत उच्च हूं, बहुत सब कुछ जानता हूं, लेकिन क्या ये है, वो अपने ही कुल के लोगों को बर्तन नहीं छूने देते, लेकिन खुद निम्न कृत्य करते हैं, मतलब निम्न कार्य करते हैं, वेश्या के पदों में जाकर पड़े रहते हैं, उनके घरों में जाकर पड़े रहते हैं। तो इस तरह के व्यक्ति क्या हमें ठीक तरीके से धर्मों का धर्मों को दिखा सकते हैं? कभी नहीं दिखा सकते। इसलिए ये सिर्फ एक दिखावा कर रहे हैं।
फिर दूसरा आता है हमारा, मुसलमानों की दशा भी कुछ भिन्न नहीं है। ये दिखावा करते हैं कि पीर औलिया बनकर माया मोह से दूर हैं और दूसरी ओर अपनी रसना के आगे विवश हैं। रसना मतलब अपनी जीभ के आगे विवश हैं, तभी तो मुर्गा और मुर्गी खाते रहते हैं। केवल स्वाद के लिए मांसाहार करते हैं, जीव हत्या करते हैं। रसना मतलब जीभ के लिए मांसाहार करते हैं और जीवों की हत्या करते हैं। जीव हिंसा करने वाले खुद को बंदे कैसे कहते हैं, कह सकते हैं? समाज की नीतियों के प्रतिकूल रक्त संबंधों में विवाह करते हैं। अब भाई मौसी मौसा तो सब क्या हुए, रक्त संबंध है ना, और रक्त संबंधों में विवाह वर्जित होता है। और क्या करते हैं वो लोग, रक्त संबंधों में ही विवाह करते हैं। दोनों ही सत्य की राह से भटके हैं, इस प्रकार इन दोनों को ही ईश्वर की प्राप्ति नहीं हो सकती। यानी कि हिंदू भी और मुसलमान भी अपने सत्य पद से भ्रष्ट हो चुके हैं, तो ईश्वर की प्राप्ति किसी भी हाल में इन लोग को नहीं मिल सकती है। अब इनका काव्य सौंदर्य, काव्य सौंदर्य के अंतर्गत आता है दो चीजें, पहला है भाव पक्ष और कला पक्ष। भाव पक्ष हमारा क्या आता है, क्या फीलिंग निकल निकल के इसमें चीजें आ रही हैं। तो देखिए इसमें क्या है, कबीर का समाज सुधारक रूप द्रष्टव्य है, यानी कि वो एक समाज को सुधारने के लिए वो सब चीजें लिख रहे हैं कि ये दिखावे आपको नहीं करने हैं। फिर हिंदुओं एवं मुसलमानों दोनों के आडंबरों पर तीखा प्रहार किया है, यानी कि दोनों को ही बताया है कि इस तरीके का दिखावा नहीं करना है। आडंबरों को ईश्वर प्राप्ति के मार्ग में बाधक माना गया है, यानी कि ये दिखावे हमें ईश्वर की प्राप्ति नहीं होने देते हैं। ईश्वर एक है, राम रहीम में कोई भेद नहीं है, ईश्वर सर्वदा है, ईश्वर सर्वव्यापक है एवं सभी प्राणियों के हृदय में विद्यमान है। दोनों को ही मानवता अपनाने को कहा गया है। तो यहां पर क्या कहा गया है कि दोनों ही सभी में ईश्वर को देखें, मानवता को अपनाएं, तभी वो ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। अब इसकी बात आती है हमारी कला पक्ष की, यानी कि किस तरह की भाषा इस्तेमाल करी है, कैसी उनकी शैली है, किस तरीके के उसमें आपका रस है, फिर उसमें अलंकार कौन सा है, ये सभी चीजें हमें बतानी है। तो क्या दिया है, सधुक्कड़ी भाषा है, भाषा के भावों की सहज सरल अभिव्यक्ति है। तो सधुक्कड़ी भाषा उनकी साधुओं वाली भाषा, उसी तरीके उन्होंने बताया। शब्द चयन भावपूर्ण और भावानुकूल है, तो जो शब्द शब्दों का जो चयन है उन शब्दों से भाव जो हैं बहुत अच्छे से निकल के आते हैं और जो भाव वो व्यक्त करना चाहते हैं एकदम उनके हिसाब से ही उन्होंने शब्दों का चयन किया है। सब सखियां कहें कबीर में अनुप्रास अलंकार है। अलंकार आप सभी जानते हैं कि अनुप्रास अलंकार किस तरीके से होता है। देखिए यहां पर सा और सा वर्ण की आवनति है, यहां का और का वर्ण की आवनति होने के कारण इसमें अनुप्रास अलंकार है।
फिर है गे पद शैली है। गे पद शैली का मतलब है गाए गए हैं ये सभी, गाते हुए, मतलब गा, गाना जैसे होता है ना, गीत गाया जाता है, उस तरीके से गाते हुए इन पदों को लिखा गया है। मुक्तक शैली है। फिर सहज और सरल भाषा है, भाषा इनकी सहज है, आसानी से समझी जा सकती है और सरल भी लिखी है इन्होंने। तो इस तरीके से ये जो पहला पद था वो खत्म हुआ। अब दूसरा पद हमारा क्या है? बालम आवो हमारे गेहरे, तुम बिन दुखिया देहरे, सब कोई कहे तुम्हारी नारी मोको लागत राज रे। दिल में नहीं लगाया तब लग कैसा स्नेह रे, अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रहबन धरे न धीर रे। कामिन को है बालम प्यारा जो प्यासे को नीर रे। है कोई ऐसा पर उपकारी पिवसो कहे सुनाए रे, अब तो बेहाल कबीर भयो बिन देखे जिव जाए रे। तो अब यहाँ पे इसका पहले मतलब समझिए, यहाँ पे कहना क्या चाह रहे हैं। यहाँ पे कबीर दास ने आपको अपने आप को प्रेमिका बताया है और प्रभु प्रभु को प्रेमी बताया है। तो जिस तरीके से बिछड़ जाते हैं, वियोग हो जाता है, तो क्या होता है, तड़पते रहते हैं एक दूसरे से मिलने के लिए। तो वही चीज यहाँ पर है। यहाँ पर कबीर दास जी ईश्वर से मिलने के लिए तड़प रहे हैं, तो उन्होंने यहाँ पर प्रेयसी, पत्नी जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया है अपने पति या बालम से मिलने के लिए। तो अब इनका लाइन वाइज अर्थ देखेंगे। बालम आवो हमारे गहरे, तुम बिन दुखिया देहरे। तो अब कबीर दास जी ने, हमने आपको मेन चीज समझिएगा उसको कि कबीर दास ने अपने आप को प्रेमिका बताया है, पत्नी बताया है और प्रभु को, ईश्वर को पति बताया है। तो क्या कह रहे हैं, बालम, बालम अर्थात ईश्वर, यानी पति आप हमारे घर आइए, आपके बिना हमारा ये शरीर दुख से पीड़ित है, आप नहीं आ रहे हैं तो हमारा ये शरीर क्या है, दुखों से पीड़ित है। सब कोई कहे तुम्हारी नारी मोको लागत राज रे। और ये सारी दुनिया सभी जो है कहते हैं, कहती है कि ये तुम्हारी पत्नी है, और इस तरीके से कहते हैं जब, तो मुझे बहुत ही लज्जा आती है। अर्थात कबीर दास को सारी दुनिया क्या कहती है कि ये तो ईश्वर के लिए पागल हुआ पड़ा है, तो मुझे बड़ी ही लज्जा यानी मुझे बहुत ही शर्म आती है। दिल में नहीं लगाया तब तब लग कैसा स्नेह ने, और जब तक आप मुझे अपने दिल में स्थान नहीं दोगे तब तक हम दोनों का संबंध कैसे स्थापित हो सकता है। स्नेह मतलब लगाव, लगाव नहीं होगा, जब तक आपको हमसे लगाव नहीं होगा तब तक हम दोनों का संबंध कैसे स्थापित हो सकता है।
अन्न न भावे नींद न आवे गृहबन धरे न धीर रे। और क्या है, हम जो हैं आपसे बिछुड़ने में इतना ज्यादा बेचैन हैं कि मुझे ना अन्न अच्छा लग रहा है, यानी कि ना खाने को अच्छा लगता है और ना ही नींद आ रही है। घर बन धरे न धीर रे, और घर पे रहने पर भी मुझे किसी प्रकार का धीरज प्राप्त नहीं हो पा रहा है। कामिन को है बालम प्यारे, कहते हैं पत्नी को जो है वो अपने पति ही सबसे ज्यादा प्यारे होते हैं। ज्यों प्यासे को नीर ने, उसी तरीके से पति पत्नी को अपने पति प्यारे होते हैं जिस प्रकार से एक प्यासे को पानी की प्यास होती है। है कोई ऐसा परोपकारी पिवसो करे सुनाए रे, ऐसा कोई व्यक्ति है, है कोई ऐसा व्यक्ति या जिन्हें उपकार करने वाला सो कोई व्यक्ति है, पिवसो कहे सुनाए रे मतलब जो प्यासे को पानी दे, अर्थात मेरा मेरे पति से मिलन करा दे। तो ऐसा कोई व्यक्ति है जो प्यासे को पानी पिलाए, अर्थात मेरा मेरे पति से मिलन कराए। अब तो बेहाल कबीर भयो बिन देखे जिव जाए रे। और अब कबीर जो हैं, कबीर जी आखिरी लाइन में बोलते हैं कि मैं तो बहुत ही ज्यादा बेहाल हो चुका हूं, बहुत ही परेशान हुआ जा रहा हूं और आपको बिन देखे मेरे से अब जीवित नहीं रहा जा रहा है। अब जिस तरीके से भी मैं जी रहा हूं बिना देखे मैं आपको बस जिए जा रहा हूं, बस कुछ ही पल के लिए जीवित हूं, इसके आगे मैं जीवित नहीं रह पाऊंगा। तो ये इसको पूरा अर्थ था जो हमने लाइन वाइज समझाया। अब इसका सबसे पहले प्रसंग या मूल भाव आएगा। प्रस्तुत पद बीजक संग्रह से उद्धत है। यहाँ कबीर का भक्त रूप द्रष्टव्य है। इस पद में कबीर ने स्वयं को जीवात्मा को पत्नी, ठीक है, और परमात्मा को पति मानकर परमात्मा रूपी पति से वियुक्त जीवात्मा का विरह व्यवस्था का चित्रण किया है। मतलब अपने आप को पत्नी बोला है और परमात्मा को पति बोला है, तो दोनों बिछड़ गए हैं और विरह वेदना में है, यानी कि जुदाई की जो तकलीफ होती है उस वेदना से ग्रस्त हैं, उसी का चित्रण इस पूरे पद में उन्होंने किया है। अब इसकी व्याख्या बिंदु क्या है? परमात्मा से मिलन ना हो पाने के कारण कबीर को एक वियोगिनी की भांति ना अन्न भाता है ना नींद आती है। निर्गुण मार्गी संत कवियों ने साधक को नायिका तथा परमात्मा को नायक के रूप में चित्रित किया है। यहाँ पति परमात्मा निराकार परंतु इस पत्नी साधक साकार रूप में विद्यमान है। तो परमात्मा जो है क्या है, वो निराकार है, उनका कोई आकार नहीं है, और पत्नी यानी खुद क्या है, साकार रूप में, एक आकार के रूप में प्रस्तुत है।
यहाँ कबीर निर्गुण और सगुण दोनों भिन्न मतों के बीच एक साम स्थापित करते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि निर्गुण भी हैं और दिखा रहे हैं कि हमने सरगुण गुण से जो है एक साम स्थापित किया हुआ है। अब इसका काव्य सौंदर्य देखते हैं। भाव पक्ष, कबीर का भक्त रूप द्रष्टव्य है, यानी कि वो एक भक्त के रूप में अब आ रहे हैं। पहले पहले वाले पद में समाज सुधारक के रूप में थे, अब क्या है, भक्ति भक्ति कर रहे हैं। ज्ञान चक्षु खुलने पर साधक ईश्वर की प्राप्ति के लिए आतुर हो उठता है। मतलब जब हमें ईश्वर की प्राप्ति होनी होती है तो हमें सिर्फ ईश्वर दिखाई देता है और कोई नहीं दिखाई देता। रस विप्लव यानी वियोग रस है, वियोग श्रृंगार रस है और भक्ति रस है। इसमें दोनों दोनों ही रस है, क्योंकि वियोगनी की वजह से वियोग वियोग श्रृंगार रस हो रहा है और इसमें भक्ति कर रहे हैं ईश्वर की, इसलिए ये भक्ति रस है। कला पक्ष देखते हैं, भाषा उनकी सदुक्कड़ी है। सदुक्कड़ी इसलिए हम इसको बोलते हैं क्योंकि वो साधुओं के संगत में ज्यादा रहते थे और घूमते रहते थे, तो इसलिए उनकी भाषा को सदुक्कड़ी भाषा बोलते थे। दुनिया देह कोई कहे जिव जाए में अनुप्रास अलंकार है। कामनी को है प्यासे को नीर में दृष्टांत अलंकार है। दृष्टांत मतलब यहाँ पे उदाहरण के साथ आपको प्रस्तुत किया गया है कि जिस प्रकार पत्नी को अपने पति से मिलने का जितना तड़प होती, कितनी तड़प होती, जितना एक प्यासे व्यक्ति को पानी की तड़प होती है, उतना ही एक पत्नी अपने पति से मिलने के लिए व्याकुल होती है। तो यहां पर उदाहरण के रूप में उन्होंने प्रस्तुत किया है। फिर है लय एवं तुकबंद गे पद है, यानी कि इसमें लय भी है और तुकांत दिए हुए हैं, इसलिए तुक के साथ में ये गाते हुए पद हमारे सामने। अरे इन दो राह न पाई से कबीर का क्या आश्रय है और वे किस राह की बात कर, कर रहे हैं। तो ये जो पंक्ति है दो का मतलब क्या है, हिंदू और मुसलमान दोनों के लिए उन्होंने इस पूरे पैरा में ही बात करी है, मगर इस पंक्ति में दो का मतलब हिंदू और मुसलमान दोनों से है। कोई राह नहीं पा रहे, मतलब ये दोनों ही अपने धर्म की राह से भटक चुके हैं। तो जो राह है ईश्वर को प्राप्ति का, ये दोनों उसी राह, दोनों उस राह पर नहीं जा रहे हैं। यहाँ पर तात्पर्य ये है कि मतलब जो धर्म की राह है वो ये उन्होंने नहीं अपनाई है, दिखावों की राह उन्होंने अपना ली है। तो क्या दिया है कबीर जी इस पंक्ति में हिंदू और मुसलमानों के लिए बोल रहे हैं, उनका अर्थ है ये दोनों धर्म आडंबरों में उलझे हुए हैं, धर्म के दिखावे में उलझे हैं, इन्हें सच्ची भक्ति का अर्थ नहीं मालूम, धार्मिक आडंबरों को धर्म मानकर चलते हैं। कबीर के अनुसार ये दोनों भटके हुए हैं, मतलब ये दोनों ही अपने जो मेन धर्म है, जो धर्म का मर्म है, भाई आप सबसे बड़े उसमें हैं, उनमें से आप भटक चुके हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस देश में अनेक धर्म, जाति, मजहब और संप्रदाय के लोग रहते हैं, किंतु कबीर हिंदू मुसलमान की ही बात क्यों करते हैं? तो जब हमने अपना, इससे पहले जो हमने वीडियो बनाया था, हमने आपको चीजें समझाई थी कि उस समय हिंदू और मुसलमान दो ही धर्म सबसे बड़े धर्म थे। हिंदू धर्म से ही बहुत सारे आगे चल के धर्म बने, इसीलिए इन दोनों ही धर्मों के बारे में इन्होंने बात करी है सर। तो क्या बोल रहे हैं, जिस समय की बात कबीर करते हैं, कबीर मतलब अपने समय की जब बात करते हैं, उस समय भारत में कबीर, भारत में हिंदू और मुसलमान दो धर्म विद्यमान थे। जैन, बौद्ध आदि धर्म हिंदू धर्म की ही शाखाएं हैं, मतलब आगे चल के ये हिंदू धर्म से ही निकली। अतः उन्हें उस समय कबीर कबीर ने अलग अलग करके नहीं देखा, मतलब उन्होंने हिंदू, जैन, बौद्ध को अलग अलग नहीं किया, हिंदू के अंतर्गत ही उन्होंने बाकी सारे धर्मों को ले लिया था। वैसे भी इनमें मतभेद नहीं ही होता है, मतलब ये जो इनमें हिंदू मुसलमान, हिंदू, जैन और बौद्ध में कभी भी मतभेद नहीं होता, मोस्टली हिंदू और मुसलमानों में ही मतभेद होता है। तो वही दिया, हिंदू तथा मुसल, मुस्लिम दो धर्मों के मध्य आपस में लड़ाई हुआ करती थी, अतः कबीर ने इन दोनों की ही बात करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुअन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई के माध्यम से कबीर क्या कहना चाहते हैं, वे उनकी किन विशेषताओं की बात करते हैं? मतलब हिंदुओं की हमने हिंदुआई देख ली और तुर्कन की तुर्काई, मुसलमानों की मुसलमानी देख ली, तो इसके माध्यम से वो क्या बात करना चाह रहे हैं, उन्होंने क्या चीजें देख ली, क्या विशेषताएं देख ली, ये पूछ रहे हैं। तो क्या दिया है, कबीर देखते हैं कि दोनों ही धर्मों में विभिन्न प्रकार के आडंबर विद्यमान हैं। मतलब आडंबर मतलब दिखावा, धर्म के नाम पर दिखावे बहुत ज्यादा दोनों ही धर्मों में विद्यमान। दोनों स्वयं को श्रेष्ठ बताते हैं और आपस में लड़ते रहते हैं। देखा जाए तो दोनों ही व्यर्थ में समय गंवा रहे हैं। कबीर कहते हैं कि हिंदू किसी किसी को अपने बर्तनों को हाथ नहीं लगाने देते, यही यही लोग वेश्याओं के चरणों के दास बने रहते। जहां अपने धर्म, अपने बर्तन को किसी दूसरे धर्म के व्यक्ति को हाथ नहीं लगाए देते, वहां पर ये वेश्याओं के कदमों में पड़े रहते हैं। अतः इनकी शुद्धता और श्रेष्ठता बेकार है, यानी कि जो शुद्धता का ये दिखावा कर रहे हैं वो बिल्कुल ही व्यर्थ है। मुसलमानों के बारे में कहते हैं वो जीव हत्या करते हैं। भाई कोई भी धर्म जीव हत्या नहीं कहता, तो वो क्या करते हैं, वो जीव हत्या कर रहे हैं, उसे मिलजुल कर खाते हैं। यहाँ यह कहाँ की भक्ति है। अतः इन दोनों की इन विशेषताओं का वर्णन करके वे उन पर व्यंग कर रहे हैं। जो ये चीजें दिखावे कर रहे हैं, एक तरीके से व्यंग किया है कबीर ने।
फिर है, कौन राह हवे जाई का प्रश्न कबीर के सामने भी था। क्या इस तरह का प्रश्न आज समाज में मौजूद है? उदाहरण सहित समझाइए। ये प्रश्न बहुत बड़ा है। हम किसी भी फैसले में कुछ भी, कोई भी समाज कहीं पे भी हो, तो हमें क्या करना चाहिए, हम पॉजिटिव निगेटिव दोनों तरह से सोचते हैं। हमें किस राह जाना है, क्या करना है, हमारी समझ में नहीं आता, हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यही चीजें उन्होंने बताई कि आज के समाज में भी ये सारी चीजें मौजूद हैं। तो ये कहना बहुत ही मुश्किल है कि मौजूद है या नहीं, लेकिन तब भी हम एक तर्क प्रस्तुत करते हैं। यह प्रश्न बड़ा जटिल है, यानी कि मुश्किल है। प्राचीन काल से लेकर अभी तक मनुष्य इसी दुविधा में फंसा हुआ है कि वह किस राह को अपनाए। कोई भी फैसला हो, कुछ भी हो, हमें किस राह जाना है। आज के समाज में भी यह प्रश्न विद्यमान है। भारत जैसे देश में तो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन इत्यादि धर्म विद्यमान हो गए हैं। सब स्वयं को अच्छा और श्रेष्ठ बताते हैं, सबकी अपनी मान्यता है। मनुष्य इसके मध्य उलझकर रह गया है, उसे समझ नहीं आता कि वह किसे अपनाए जिससे उसे जीवन की सही राह मिले। तो वो कंफ्यूज है कि उसे कहाँ जाना है, किस धर्म को अपनाना है, किस राह जाकर वो अपनाए। तो ये कंफ्यूजन आज भी, और आज तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है, क्योंकि धर्म के धर्म के नाम पे बहुत सारे धर्म हो गए। जैसे उनके कबीर के समय में सिर्फ दो धर्म थे और आज तो बहुत सारे धर्म हो गए हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बालम आवो हमारे गहरे में कवि किसका आवाहन कर रहा है और क्यों? इस पंक्ति में बालम कौन है? बालम है परमात्मा, ईश्वर। यहां पर कबीर जी जो हैं वो ईश्वर का आवाहन कर रहे हैं। तो क्या दिया है? प्रस्तुत पंक्ति में कबीर भगवान का आवाहन कर रहे हैं। वे अपने भगवान के दर्शन के प्यासे हैं और अपने भगवान के दर्शन पाने के लिए उन्हें अपने पास बुला रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अन्न न भावे नींद न आवे का क्या कारण है, ऐसी स्थिति क्यों हो गई है? अब इसमें क्या है, कबीर दास जी जो हैं वो ईश्वर से वियोग अवस्था में, मतलब ईश्वर से मिल नहीं पा रहे और उनसे मिलने के लिए तड़प रहे हैं। इस स्थिति में उन्हें ना अन्न भाता है, यानी कि अन्न खाना उन्हें अच्छा नहीं लग रहा, खाना भोजन नहीं अच्छा लगता, और ना ही उनको नींद आ रही है चिंता के कारण। तो यही परिस्थितियों के कारण उनके सामने ये उत्पन्न हो रहा है। कबीर भक्ति में लीन हो चुके हैं, उनके लिए उनके भगवान ही सब कुछ है। वे अपने भगवान को पति तथा स्वयं को पत्नी के रूप में मानते हैं। अपने प्रीतम से विरह की स्थिति में उन्हें कुछ नहीं भाता। प्रभु मिलन को प्यासे कबीर को इस स्थिति में भोजन अच्छा नहीं लगता है और ना ही नींद आती है, क्योंकि वो अपने प्रियतम यानी कि ईश्वर से बिछड़े हुए हैं, इसलिए उनको ना भोजन अच्छा लग रहा है और ना ही नींद आ रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामिन को है बालम प्यारा ज्यों प्यासे को नीर रे, से कवि का आशय स्पष्ट कीजिए। तो कामिन का मतलब है पत्नी। पत्नी को अपने पति की उतनी ही लगन होती है जितनी की एक प्यासा व्यक्ति को पानी की जो है जरूरत, तड़प महसूस होती है, उतनी ही एक पत्नी को अपने पति की आस उतनी ही तड़प होती है। यहाँ पर तड़प यानी जो फीलिंग रहती है, जितना प्यास, वो देख के महसूस नहीं करी जा सकती, वो सिर्फ जो कोई जिसको महसूस करता है वो फीलिंग्स को हम देख तो सकते नहीं है, हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पर उदाहरण दे के प्रस्तुत किया है कि एक प्यासा व्यक्ति पानी के लिए जितना तड़पता है उतना ही वो अपने पति यानी कि एक पत्नी जो है अपने पति के लिए तड़पती है। उसी प्रकार कबीर दास जी भी ईश्वर के लिए उतना ही तड़प रहे हैं। तो क्या दिया है, कबीर कहते हैं कामिन औरत को प्रियतम यानी बालम बहुत प्रिय होते हैं। प्यास से व्याकुल व्यक्ति को पानी बहुत प्रिय होता है, ऐसे ही व्यक्ति को अपने भगवान प्रिय होते हैं। कबीर को भी अपने भगवान प्रिय हैं और वे उनके लिए व्याकुल हो रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर निर्गुण संत परंपरा के कवि हैं। यह पद बालम आवो हमारे गेह में साकार प्रेम की ओर संकेत करता है, इस संबंध में अपने विचार लिखिए। यहां पर इन्होंने क्या किया है, पहले मतलब समझिए। वो निर्गुण उपासक हैं, मतलब किसी एक धर्म में उन्होंने नहीं माना, जहां से उन्हें अच्छी चीजें पता चली उन्हें उस धर्म को उन्होंने अपनाया। उनके लिए भगवान का कोई रूप नहीं है, कोई आकार नहीं है, निराकार रूप में है। लेकिन जब ये बालम आवो हमारे गहरे पद इन्होंने प्रस्तुत किया तो यहां पर इन्होंने खुद को साकार रूप में और ईश्वर को निराकार रूप में प्रस्तुत कर दिया करना था, तो इन्होंने पति पत्नी के रूप में ये चीजें व्यक्त करी। आपको अपने विचार इसी माध्यम में व्यक्त करने हैं कि उन्होंने साकार और निराकार रूप को किस तरीके से दिया है। तो क्या दिया है, कबीर निर्गुण संत परंपरा के कवि हैं। वे ईश्वर के मूर्ति रूप को नहीं मानते, यानी कि उनके लिए ईश्वर कोई भी आकार में नहीं है, वो निराकार है। परंतु सांसारिक संबंधों को अवश्य मानते हैं, यानी कि वो ईश्वर की कोई एक कल्पना, मतलब उन्होंने कोई मूर्ति नहीं स्थापित करी, उनके लिए ईश्वर एक भाव है, श्रद्धा है, जिसे वो अपने अपने अंदर रखते हैं। उसी तरीके से वो संसार के संबंधों में विश्वास जरूर करते हैं, भाई पति पत्नी हो, माता पिता हो, बच्चे हो, जो भी हो, सभी संबंधों को मानते हैं। और प्रेम में उनका अटूट अटूट विश्वास है, मतलब प्रेम उनके लिए सर्वोपरि है। प्रेम कभी साकार या निराकार नहीं होता, वो बस प्रेम है, एक भावना है जो मनुष्य को असीम आनंद की प्राप्ति देता है। ये प्रेम क्या है? प्रेम एक फीलिंग है। हम जिस चीज से भी प्रेम करते हैं, अगर वो हमारे साथ है, हमारे पास है, तो हमारे लिए उससे ज्यादा सुख का क्षण कोई नहीं होता।
तो यहाँ क्या दिया, अतः वह बालम आवो हमारे गेह में वह अपने ईश्वर को प्रेमी व पति के रूप में लेते हैं। अतः वह प्रतीत प्रतीत तो साकार प्रेम की तरह होता है, लेकिन सत्य यह है कि वह निर्गुण रूप है। तो यहाँ पे इन्होंने एग्जाम्पल के तौर में प्रस्तुत किया है साकार रूप में, लेकिन वो प्यार तो निराकार रूप में कर रहे हैं, मतलब ईश्वर का कोई भी आकार नहीं लिया है उन्होंने। क्वेश्चन नंबर नाइन है, उदाहरण देते हुए दोनों पदों का काव्य सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य लिखिए। तो देखिए, हमने आपको जब हम व्याख्याएं करा रहे थे तभी हमने काव्य सौंदर्य और शिल्प सौंदर्य आपको बता दिया था, तो वही चीजें आपको यहाँ पर थोड़ा सा कम शब्दों में लिखना। वहां तो हमने बहुत डिटेलिंग में किया था, यहाँ पे इन्होंने दोनों ही पदों की मांगी है, तो हम क्या करेंगे, थोड़ा सा कम शब्दों के साथ इसको पूरी तरह व्याख्यात करेंगे। तो पहले देखते हैं, प्रथम पद में कवि ने व्यंग शैली को अपनाया है, हिंदुओं तथा मुसलमानों के धार्मिक आडंबरों पर करारा व्यंग किया है, ऐसे कटाक्ष किए हैं कि लोग निरुत्तर हो जाएं। वे दोनों के प्रति निष्पक्ष हैं। इसके अतिरिक्त उन्होंने धार्मिक झगड़े की ओर संकेत किया है। इस तरह वह दोनों धर्मों में व्याप्त आडंबरों को समाप्त कर अपने सामाजिक दायित्व को निभाना निभाते हुए दिखाते हैं। इस इसकी भाषा बहुत ही सरल और सुबोध है। अलंकारों का सहज आना उनके पद के सौंदर्य को बढ़ा देता है। इसके अतिरिक्त उदाहरण देकर उदाहरण शैली का प्रयोग किया है। तो देखिए, इसी में हमने भाव भी बता दिया और आपका कला पक्ष भी बता दिया, भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों ही हमने बता दिए। ये पहले पद का था। अब दूसरे पद का देखिए क्या है। ये पद रहस्यवाद की छवि प्रस्तुत करता है, मतलब रहस्य है, ईश्वर एक रहस्य की तरह। यहाँ पर ईश्वर को प्रियतम के रूप में संबोधित किया गया है। यहाँ पर साधक की परमात्मा से मिलने की तड़प का सुंदर वर्णन है। साधक का प्रयास रहता है कि वह अपने परमात्मा को पाने के पाने का निरंतर प्रयास करता रहे। उसकी स्थिति प्रेमिका जैसी हो जाती है। विरह उसकी साधना में बाधक के स्थान पर मार्ग बनाने का कार्य करती है, यानी कि वो तकलीफ नहीं देती जबकि उसको मार्ग बना रही है कि आगे चलो। अतः साधन इस रास्ते में चलते इस चलते हुए श्रम को धन्य महसूस करता है। यहाँ पर प्रियतम और प्रिया के साकार प्रेम को माध्यम बनाया गया है जो प्रेम के महत्व को दर्शाता है। इस पद की भाषा सरल है। इसमें कवि ने अपनी सदुकड़ी भाषा का प्रयोग किया है। इसके अतिरिक्त इनमें परमात्मा और प्रियतम और स्वयं को प्रिय दिखाने का के कारण प्रतीकात्मकता का सुंदर प्रयोग हुआ है। इसमें भी अनुप्रास अलंकार का प्रयोग देखने को मिलता है। तो जो हमने आपको भाव अलग-अलग बताए थे काव्य सौंदर्य, उसी को हमने यहाँ पर भाव तो थोड़ा सा हम अर्थ भी उसके साथ हमने बता दिया सारी चीजें, क्योंकि वहां तो हम पहले व्याख्या करी, व्याख्या के बाद हमने भाव सौंदर्य बताया, फिर कला पक्ष बताया, कला सौंदर्य बताया। लेकिन यहाँ पर हमें एक ही प्रश्न के अंदर सब करना था, तो हमने थोड़े व्याख्या बिंदु भी ले लिए साथ में, थोड़े भाव फीलिंग्स भी ली, फिर साथ में हमने आपका कला पक्ष भी हमने साथ में दिखा दिया। तो इस तरीके से इस पार्ट उत्तर को रखेंगे।
क्वेश्चन नंबर टेन है, कबीर तथा अन्य निर्गुण संतों की जान, संतों के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए। तो देखिए, कबीर दास के बारे में हमें बहुत सारी जानकारी एकत्र करनी है और साथ ही उनके जो समयोगी जो कवि रहे हैं उनके बारे में भी जानना है। इसमें रैदास हैं, रहीम हैं, कई तरीके के और भी हैं जो हमारे कौन रहे हैं, निर्गुण संत रहे हैं। तो अब चलिए देखते हैं इसमें क्या है। कबीर दास जी के बारे में, संत कबीर दास जी भक्तिकालीन के ज्ञान मार्गी शाखा के मुख्य कवियों में से एक माने जाते हैं। इनका जन्म काशी में तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में हुआ था। इनके जन्म के विषय में यह धारणा है कि इनकी माता एक ब्राह्मण परिवार से थी, वह विधवा थी। एक बार एक साधु के द्वारा दिए गए संतान के वरदान के प्रभाव से उनका गर्भधारण हो गया। विधवा थी तो पति नहीं था, लेकिन एक साधु ने उनको वरदान दिया था तो उनका गर्भधारण हो गया। लोक लाज की निंदा के भय से ब्राह्मण स्त्री ने, ने जन्मे बच्चे को लहर तारा नामक तालाब के किनारे छोड़ दिया। उसी समय वहां से एक मुस्लिम दंपत्ति नीमा और नीरू गुजर रहे थे। वे निसंतान थे। इस दंपत्ति ने बच्चे को अल्लाह का आशीर्वाद मान अपना लिया। तो मतलब जन्मे ये ब्राह्मण स्त्री से थे और पालन पोषण एक मुसलमान परिवार में हुआ। दोनों ने बच्चे का बड़े जतन से लालन पालन किया। बड़े होकर ये कबीर के नाम से विख्यात हुए। कबीर दास ने आगे चलकर पिता के व्यवसाय को अपनाया। कबीर का विवाह लोई नामक स्त्री से हुआ और उन, उनसे उनके दो संतानें हुई। पुत्र का नाम कमाल तथा पुत्री का नाम कमाली रखा गया। कबीर दास ने सारी उम्र राम नाम का भजन किया। कबीर दास के राम नाम को अपनाने के पीछे एक रोचक घटना है। कहा जाता है एक बार कबीर पंचगंगा घाट पर सीढ़ियों पर से गिर पड़े। अब वो घटना बताई जा रही है कि वो राम नाम क्यों जपते थे। उसी समय वहां से स्वामी रामानंद गंगा स्नान के लिए सीढ़ियों पर से जा रहे थे। अंधेरे में अचानक किसी के पैरों के नीचे आ जाने से उनके मुंह से राम शब्द निकल गया। राम राम शब्द निकल गया। एकदम से जो क्या हुआ, उनके पैरों के नीचे, रामानंद सागर के पैरों के नीचे आए तो अरे राम राम करके उनके मुंह से आया। कबीर जी ने इसी मंत्र को गुरु का का दीक्षा मंत्र मानकर उसे अंगीकार कर लिया। उन्होंने माना कि भाई यही गुरु का मंत्र है और राम नाम वो जपने लगे और स्वामी जी को अपना गुरु मान लिया। वह सारी उम्र राम राम नाम को ही भजते रहे, परंतु कबीर ने यह राम राजा राम से अलग थे। कबीर के अनुसार उनके राम मनुष्य रूप में ना होकर धरती के हर कण कण में विद्यमान है, वह निर्गुण निराकार है। तो उनके लिए राम जो है वो प्रभु श्री राम नहीं थे, अयोध्या में बसने वाले राम नहीं थे। उनके लिए राम कौन थे? पृथ्वी के हर कण में बसने वाले जीव को वो राम राम मानते थे।
कबीर दास सारी उम्र भगवान का भजन करते रहे। उन्होंने धार्मिक आडंबरों जैसे व्रत, रोजे, पूजा, हवन, नमाज आदि का भरसक विरोध किया। ये दिखावों को वो बिल्कुल भी नहीं मानते थे। उनके अनुसार ईश्वर इन पाखंडों से प्राप्त नहीं हो सकता। मतलब ये सब जतन करने से हमें कभी भी ईश्वर प्राप्त नहीं होते। वह तो सच्ची भक्ति तथा मन की पवित्रता से प्राप्त होता है। उनके अनुसार ईश्वर को प्राप्त करना हो तो मंदिर व मस्जिद में ना ढूंढकर अपने हृदय में ढूंढना चाहिए। उनके अनुसार गुरु ईश्वर प्राप्ति का रास्ता होता है, उनके उसके माध्यम से ही ईश्वर को पाया जा सकता है। उन्होंने सदैव हिंदू मुस्लिम एकता पर बल दिया है। वह आपसी बैर को भुलाकर प्रेम से रहने का उपदेश दिया है। उन्होंने जाति पाति के नाम पर होने वाले भेदभाव का भी कड़ा विरोध किया है। मतलब कहने को वो ब्राह्मण धर्म से थे, पालन पोषण जो है वो मुसलमान परिवार में हुआ, लेकिन वो वहां दोनों ही धर्मों के आडंबरों को बिल्कुल नहीं मानते थे। उनका क्या कहना था कि ईश्वर कहाँ बसते हैं? मनुष्य के हृदय में। तो जाति पाति का भेद, धर्म का, इन सब का भेदभाव बिल्कुल भी नहीं मानते थे। कबीर जी अनपढ़ थे, परंतु उनके शिष्यों ने उनके उपदेशों को, नीतिपूर्ण बातों को लेखन का जामा पहनाया। वो लिख नहीं सकते थे, गाते रहते थे, तो उनके जो शिष्य थे उन्होंने उनके सारे पदों सबको जो है वो लिखना शुरू कर दिया। कबीरदास की भाषा साधारण जन की भाषा थी। उनकी भाषा को सदुकड़ी व पंचमेल खिचड़ी कहा जाता है। उनकी भाषा में ब्रज, पूर्वी हिंदी, पंजाबी, अवधी व राजस्थानी भाषाओं का मिश्रण देखने को मिलता है। कबीर ने अपनी बात सबद व साखी शैली में कही है। कबीर की एकमात्र रचना बीजक के रूप में मिलती है। तो उनकी जितनी भी रचनाएं हैं वो सब कहाँ संग्रहित हैं? बीजक में। इनके तीन अंग हैं, साखी, सबद और रमैनी। तो इन्होंने जो भी लिखा है वो क्या है? साखियां, सबद और रमैनी में आती हैं। कबीरदास की मृत्यु 1518 ईस्वी के करीब मगर मगरहर में मानी जाती है। हिंदू धर्म में मान्यता थी कि मगरहर में जिसकी मृत्यु होती है वह नरक में जाता है। अतः कबीरदास जी ने अंत समय में वहीं जाकर रहने का निर्णय लिया और वहीं अपने प्राण त्याग दिए। कबीरदास उन व्यक्तियों में से थे जिन्होंने मात्र उपदेश नहीं दिए, अपितु उसे जीवन में उतारकर समाज के सामने मिसाल कायम की। तो जहां ये चीज मान्यता थी कि मगर हर में प्राण त्यागने पे नरक में जाएंगे, तो उन्होंने यही काम किया, ये साबित करने के लिए कि हम इन मान्यताओं को नहीं मानते हैं। और इन्होंने सिर्फ बोला ही नहीं, अपने जीवन में उन सभी मान्यताओं को उतार कर दिखाया भी। अब उसी तरीके से दूसरे हमारे जो निर्गुण उपासक हैं वो है रैदास। अब हम रैदास जी के बारे में, उन्होंने बोला ना दो के बारे में, कबीर और एक और निर्गुण उपासक के बारे में आपको बताना है, तो कबीर जी के हमने बारे में बता दिया। अब रैदास जी के बारे में, रैदास भक्ति काल के कवियों में से एक कवि माने जाते हैं। यह एक महान संत थे। इन्होंने कबीर दास की तरह मूर्ति पूजा, हवन, तीर्थ आदि आडंबरों का विरोध किया। यह ब्रज भाषा के कवि थे।
परंतु उनकी भाषा में खड़ी बोली, राजस्थानी, उर्दू, फारसी, अवधी आदि शब्दों का भी प्रयोग मिलता है। इन्होंने रविदास के नाम से ही जाना जाता है। रैदास के अलावा इन्होंने रविदास के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म स्थान काशी माना जाता है। इनकी माता कलसा देवी भी थी तथा पिता संतोख दास जी थे। अपने पिता से इन्हें जूते बनाने का व्यवसाय प्राप्त हुआ था। ये इनका जो है वो खानदानी पेशा था। यह जूते बनाते थे, परंतु इससे इनकी भक्ति पर कभी कोई फर्क नहीं पड़ा। अपने कार्य के प्रति समर्पित थे। जो जूते बनाते उन्हें संतों और जरूरतमंदों को बांट दिया करते थे। यही कारण था कि इनके माता पिता ने इन्हें घर से निकाल दिया था। कार्य के मध्य यह किसी को नहीं आने देते थे। इनके कारण ही यह मुहावरा प्रचलित हुआ कि मन चंगा तो कटौत में गंगा। उनके अनुसार भगवान सबको समान रूप में देखते हैं, तभी तो उनके जैसे नीच कुल के व्यक्ति को उन्होंने अपने प्रेम से भर दिया और अपने चरणों में स्थान दिया। तो रैदास जी के बारे में भी हमने जाना कि वो कैसे थे। वो सिर्फ भक्ति करते थे, लेकिन किसी उनके लिए ईश्वर किसी रूप में नहीं थे। तो यहाँ पर क्या चीजें, अपना जब भी वो काम करते थे, कुछ भी करते थे, किसी को भी आना पसंद नहीं करते थे। तो प्रश्न आ रहा है वो हमारे पास में क्या है, कबीर का जन्म कब हुआ था, इनका जन्म कब माना जाता है। थोड़ी सी कुछ किंवदंतियां हैं कि कभी मतलब इसको एक्यूरेट नहीं बोलते हैं, कोई कहता है कहीं हुआ था, कोई कहता था कहीं हुआ है, लेकिन जो एक लमसम निकाला गया है वो यही है कि उनका जन्म हुआ था तेरह सौ अट्ठानबे में। उनका जन्म तेरह सौ अट्ठानबे में हुआ था। तो ये जो चीज़ें होती ना, क्योंकि बहुत पहले की बात है, चीज़ें लिखी नहीं रहती हैं, कुछ नहीं रहती है, तो दिक्कत होती है। तो ये थोड़ा सा लमसम करके कई बुक्स में है, कुछ और दिया रहता है कई बुक्स में, लेकिन हमारी बुक में 1398 दिया है, तो हम इसी को 1398 को ही जो है सही मानेंगे और इसी को लेकर ही चलेंगे। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। क्वेश्चन नंबर टू हमारे पास में क्या है, निम्नलिखित में असत्य कथन को छाटिए। हमें असत्य कथन छांटना है। कई मेरे हमारे पास में कितने दिए हैं, चार कथन दिए गए हैं, चार में एक गलत है और उसको हमें छांटना है। देखते हैं, कबीर के काव्य में बाह्य आडंबरों, दिखावापन और ढोंग पर चोट करते हुए इनका विरोध किया गया है। ये बात तो सही है कि वो बाह्य आडंबरों को, दिखावों को बिल्कुल भी विश्वास नहीं करते थे। हम उनके कोई भी दोहे पढ़े, पद पढ़े, कोई भी काव्य से रिलेटेड पढ़े, तो वो इन सभी चीज़ों का विरोध करते थे।
कबीर ने सांप्रदायिक सद्भाव की बात का पुरजोर समर्थन किया है, ये भी उन्होंने बोला है कि सभी संप्रदायों को मिलजुल कर एक साथ रहना चाहिए, ये बात भी कही है। कबीर विषमता मूलक समाज के समर्थक हैं, तो ये वाला हमारा गलत है। उन्होंने विषमता मूलक जो है समाज का समर्थन कभी भी नहीं बोला है। उन्होंने क्या बोला था? समता पूर्वक, विषमता की बात ही नहीं करी है। तो ये वाला हमको गलत लग रहा है। आगे देखते हैं, कबीर ने राम और रहीम में कोई भेद नहीं माना, ये भी सही है। उनके हम अगर दोहे देखेंगे, मतलब कि वो हिंदू मुसलमान में किसी तरह का भेद रखते ही नहीं थे, क्योंकि वो सभी संप्रदायों को एक ही मानते थे। तो ये वाला भी सही है। तो जो असत्य कथन वो क्या है? वो है हमारा तीसरा कथन गलत है। अब है question number three. Question number three में क्या दिया है? कबीर के राम कैसे हैं। अब उन्होंने कभी भी राम और रहीम में भेद नहीं किया, ठीक है। तो अब उन्होंने अपने मन में एक राम की तस्वीर बनाई। अब उनके राम कैसे हैं? कैसे हैं? सगुण हैं और साकार हैं, मतलब उनका एक आकार है, हम्म, और वो एक संप्रदाय से निहित है। निर्गुण है, निराकार है, मतलब कोई आकार नहीं है उनका, हम्म, और वो निर्गुण है। कहने का तात्पर्य क्या होता है कि हमें वो कहीं पर भी मिल जाएंगे। सगुण निर्गुण दोनों हैं, इनमें से कोई नहीं। तो कबीर जी के जो राम हैं वो कैसे हैं? वो निर्गुण है, निराकार है। उन्होंने किसी आकार को नहीं पूजा है, ये ध्यान रखिएगा। जो मूर्ति होता है ना, जिसको हम कहते हैं मूर्ति पूजा करते हैं, हमने अपने भगवान की एक आकृति बना ली, हम उसको पूजते हैं। तो कबीर जी ने कभी ऐसा नहीं किया। कबीर जी ने सभी संप्रदायों, सभी जाति, सभी धर्मों में विश्वास किया है और सभी धर्मों और जातियों में से जो अच्छी बातें थी उनको, उनके मूल को समझा है और वही सब में बांटा भी है। तो यहाँ पर क्या है, उनके कबीर के राम जो कैसे हैं, वो निर्गुण और निराकार हैं। अब है question number four. Question number four है, निम्नलिखित में से एक कबीर की विशेषता नहीं है। अब देखिए क्या है, जो यहाँ पर दिए हैं इसमें एक कबीर जी की विशेषता है नहीं। क्या? निर्भीकता, वो बिल्कुल भी निर्भीक थे, डरते नहीं थे। भाई डरते होते तो किसी एक धर्म को पकड़कर बैठ जाते, हो जाता। धर्म प्रचारक, वो कोई धर्म प्रचारक नहीं थे, उन्होंने किसी भी धर्म का प्रचार नहीं किया, तो ये उनके की विशेषता नहीं है। आगे देखते हैं, विद्रोही थे, बात सही है। उस समय समाज की जो मान्यताएं थी वो उसका बिल्कुल भी विरोध करते थे, विद्रोही थे और अपने दोहों के माध्यम से, पदों के माध्यम से ये विरोध को प्रकट भी करते थे। समाज सुधारक थे, समाज में जो विषमताएं, वो संगतियां व्याप्त थी, उन सभी को सुधारने की कोशिश भी करते थे। तो तीन इनमें से उनकी विशेषताएं हैं और एक नहीं है जो, वो है हमारी क्या, धर्म प्रचारक। उन्होंने किसी भी प्रकार के धर्म का प्रचार नहीं किया है।
अब है question number five. Question number five है, निम्नलिखित में कौन कबीर की रचना नहीं है? हमको इसमें बताना है कबीर जी की रचना नहीं है। साखी, वाख, सबद, रमैनी। आप सभी को पता है कि कबीर जी की जितनी भी रचनाएं हैं वो सभी हमको बीजक में प्राप्त होती हैं। और बीजक हमें किन किन तीन रूपों में मिलता है? साखी, सबद और रमैनी। और जो उनकी रचना नहीं है वो है वाख। वाख कश्मीरी कवयित्री हैं ललद्य, उनकी रचना, उनकी रचना है वाख। तो यहाँ पर जो उनकी नहीं है कबीर जी की वो है वाख। कबीर जी की तीन, तीन रचनाओं में मानी जाती है हमारी साखी, सबद और रमैनी। अब है question number six. Question number six है, कबीर के अनुसार कौन बाह्य आडंबरों और दिखावों से ग्रस्त है? कबीर जी के अनुसार कौन जो बाह्य आडंबरों, बाहर के दिखावों वगैरह से ग्रस्त है? हिंदू, मुसलमान, हिंदू और मुसलमान दोनों ही या इनमें से कोई नहीं? तो कौन है? हिंदू और मुसलमान दोनों ही बाह्य आडंबरों यानी कि दिखावे से ग्रस्त हैं। जो बाहर के दिखावे हैं, जो हमको दिखाना चाहिए, हम अंदर से कम पूजे लेकिन हम लोगों को दिखाने के लिए बड़ी पूजा अर्चना करेंगे, चीजों को मानेंगे, तो ये चीजें उन्होंने बताई हैं, अपने पदों में भी ये चीज उन्होंने इंगित करी हुई है। अब आते हैं question number seven. Question number seven में हमारे पास में क्या दिया गया है? हिंदुअन की हिंदुआई देखी, तुर्कन की तुर्काई, पंक्ति में कबीर का व्यंग्य भाव है। यहाँ पर पंक्ति में कबीर का व्यंग्य, व्यंग्य भाव क्या है, उन्होंने क्या चीज का व्यंग्य किया है? हिंदू और मुसलमानों का परस्पर प्रेम दिखाया है, हिंदू और मुसलमानों में उच्चता बोध की भावना है, हिंदू और मुसलमानों में हीनता की भावना है, इनमें से कोई नहीं। तो जो सही है, जो भाव, जो व्यंग्य व्यक्त की है वो क्या है? ये हिंदू मुसलमान में उच्चता बोध की भावना है, मतलब हम तुमसे ज्यादा अच्छे हैं, तो हम तुमसे ज्यादा अच्छा, हिंदू मुसलमानों से ज्यादा अच्छा दिखाने का कोशिश करेंगे और मुसलमान हिंदुओं से ज्यादा अच्छा दिखाने की कोशिश करेंगे। मतलब हिंदुओं की हिंदुआई भी हमने देख ली और तुर्कों की तुर्काई भी देख ली, अर्थात दोनों लोगों को ही हमने देखा और समझा। ये व्यंग उन्होंने किया है। ये देखिए, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट हमारे पास में क्या दिया गया है? इस काव्य में कबीर अपने समय की सामाजिक प्रणाली पर व्यंग्य करते हुए डैश प्रकट करते हैं, रिक्त स्थान में शब्द होगा। उन्होंने क्या है, ये जो हमारे सामने काव्य इन्होंने प्रस्तुत किया है, उस समय का जो समाज था, जब कबीर जी थे उस समय का जो समाज था, उनकी प्रणाली पे उन्होंने व्यंग्य किया और व्यंग्य करते हुए उन्होंने क्या प्रकट किया, क्या था?
सुविधा, दुविधा, समिधा या निविधा। तो उन्होंने दुविधा को व्यक्त किया है कि लोग जो हैं वो बहुत ही दुविधा में हैं कि उनको नहीं, खुद कबीर जी भी बहुत दुविधा में हैं कि ये लोग क्या कर रहे हैं, ये चीज वो समझ नहीं पा रहे हैं। <coughs> सॉरी। अब एक क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइन में क्या है? कबीर की भाषा को सधुक्कड़ी भाषा कहा जाता है। अब उनकी भाषा को क्या बोलते हैं? सधुक्कड़ी भाषा। अब ये भाषा कैसी भाषा होती है, क्या होता है इसमें, देखते हैं क्या ऑप्शन है इसमें सही। बोलचाल के शब्दों के साथ साथ ब्रजभाषा, अवधी, उर्दू, फारसी और तत्सम शब्दों के मिले जुले प्रयोग के कारण उसे सधुक्कड़ी भाषा बोलते हैं। साधुओं की भाषा के कारण उसे बोलते हैं। संस्कृत निष्ठ भाषा के कारण उसको सधुक्कड़ी भाषा बोलते हैं। इनमें से कोई नहीं। देखिए, सधुक्कड़ी भाषा उनकी भाषा को इसलिए बोला गया क्योंकि कबीर जी जगह जगह घूमते रहे, कई जगह घूमा उन्होंने, साधु संतों के संपर्क में रहे, जितनी जगह पे रहे उन सभी की भाषाओं के शब्दों को ऑप्ट करते रहे। देखिए, अगर हम लोग भी अभी जैसे कहीं पे भी रहें, आप मान लीजिए कहीं रह रहे हो, वहां से आप कुछ समय के लिए कहीं आपके पापा का ट्रांसफर हो जाए, आप लोग जाके अगर अपना प्लेस चेंज कर दोगे तो आपकी भाषा में कहीं ना कहीं वहां के स्थानीय भाषाओं के शब्द अपने आप आने लगते हैं। हुँ? आप अपनी मूल भाषा नहीं भूलेंगे, लेकिन जहां आपके पापा का ट्रांसफर हुआ है उस जगह के, उस स्थान की जो मूल भाषा है उसके कुछ, मान लीजिए आप बंगाल जाइए, महाराष्ट्र जाइए, गुजरात जाइए, तो वहां की जो मूल भाषा के कुछ शब्दों के आपकी लैंग्वेज में अमूमन आ ही जाएंगे। तो वही चीज कबीर जी के साथ हुई। कबीर जी घूमते रहे, फिरते रहे, तो उनकी भाषा में क्या हुआ, हर जगह की भाषाओं के शब्द आते रहे, बहुत सारा हो गया उसके अंदर। तो वो उस साधु संतों के संपर्क में भी रहे, तो इसलिए वो सधुक्कड़ी भाषा के अंतर्गत आ गया। तो उनकी उनकी भाषा में क्या आप देखेंगे जो है उसमें ब्रज भाषा के शब्द भी मिलेंगे, अवधी भी मिलेगी, उर्दू भी मिलेगी, फारसी भी मिलेगी और तत्सम शब्दों के मिले जुले जो प्रयोग होते हैं वो भी आपको मिलेंगे। तो यहाँ पर क्या सही होगा हमारा पहला वाला। इसी कारण से उनकी भाषा को सधुक्कड़ी भाषा बोला जाता है। अब है क्वेश्चन नंबर टेन। टेन में क्या दिया है? कबीर के प्रस्तुत पद में कौन सा रस है? जो हम यहाँ पर उनके पद पढ़े हैं हमने इस पार्ट में, उन उसमें कौन सा रस है? श्रृंगार रस, वीर रस, शांत रस या करुण रस। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो टोटल जो है वो ईश्वर की ही भक्ति में है, हमने देखा ना। तो यहाँ पर क्या होगा, जब हम ईश्वर की भक्ति में रहते हैं तो वहां कौन सा रस होता है? वो होता है शांत रस होता है।
मतलब हम जब संसार भी छोड़ दें, हम संसार के मोहमाया में भी ना रहें, सिर्फ ईश्वर की तरफ में रहें। और संसार की मोहमाया में रहते हुए हम ईश्वर की भक्ति भाव करते हैं जब, तब वो भक्ति रस कहलाता है। और जब हम संसार की मोहमाया को छोड़ देते हैं और सिर्फ ईश्वर में रम जाते हैं तो वो हमारा शांत रस के अंदर आ जाता है। अब है क्वेश्चन नंबर इलेवन। इलेवन में है, नीरू और नीमा नामक जुलाहा दंपत्ति ने किस बालक का पालन पोषण किया था? अब इसको कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कबीर जी के माता पिता कौन थे? हम्म तो यहाँ पर उन, यहाँ पर माता पिता बोलेंगे, लेकिन ये इनके पुत्र नहीं थे, हम्म इनको नदी में मिले थे। तो यहाँ पर जो है उनको पालन पालन पोषण कबीर जी का किसने किया था? नीरू और नीमा नामक जुलाहे ने। तो सही आंसर क्या है, किसने किया था? कबीर का। नीरू और नीमा नामक जुलाहा दंपत्ति ने कबीर कबीर नामक बालक का पालन पोषण किया था। अब है question number twelve. Question number twelve है, संत कबीर जी ने ईश्वर के कितने स्वरूपों को जाना है? संत कबीर जी ने कितने स्वरूपों को जाना है? तीन स्वरूपों को, दो स्वरूपों को, एक स्वरूप को, या इनमें से कोई नहीं। तो उन्होंने क्या माना है? सिर्फ एक रूप को माना है। किसको? ईश्वर के सिर्फ एक रूप को ही वो पूजते हैं और किसी को वो जानते समझते नहीं है। अब है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में है, इस्लाम धर्म की धार्मिक पुस्तक का क्या नाम है? ग्रंथावली, कुरान शरीफ, पुराण या वचनावली। तो इस्लाम धर्म की धार्मिक पुस्तक का नाम है कुरान शरीफ। अब है question number fourteen. Question number fourteen है, पाइन तर, क्या पूछा है यहाँ पर? पाइन तर से क्या तात्पर्य है? पैरों पर, पैरों के पास, उपरोक्त दोनों या पायल। तो यहाँ पर क्या दिया है? पाइन तर का मतलब होता है पैरों पर या पैरों के पास, दोनों ही उत्तर होगा। तो सही क्या हम यहाँ पर लगाएंगे? उपरोक्त दोनों। तो यहाँ पर देखिए इसके दो आंसर थे तो हमने दोनों दिए हैं। अगर आपसे एक आंसर भी पूछा जाएगा तो आपको ध्यान रखना है कि पाइन तर का ये दोनों ही आंसर होते हैं, कोई एक होगा तो आप उसको भी ऑप्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, पीर का क्या अर्थ होता है? पीर जो शब्द इस्तेमाल किया गया है, पीर औलिया, पीर कौन होते हैं? गुरु आध्यात्मिक शिक्षक को बोलते हैं, साधना के मार्गदर्शक को बोलते हैं, अल्लाह का पैगंबर होता है, उपरोक्त सभी। तो यहाँ उपरोक्त सभी जो मतलब हमें ईश्वर के बारे में बताए, हम्म, कि बताएं कि ईश्वर ये हैं, उन्होंने हमें ये उपदेश दिए, हमें ये करना है, तो वो सब चीज़ें हमारा मार्गदर्शन करें। हम कहीं उलझे हैं, कहीं हमको तकलीफ है, तो हम उनसे अगर अपनी तकलीफ बांटे तो वो हमारा सही मार्गदर्शन कर सके, तो वो क्या कहलाते हैं? पीर कहलाते हैं।
तो ये तीनों ही ऑप्शन सही हैं, इनको देखिएगा। अब है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 है कबीर के अनुसार, कबीर के अनुसार क्या? मंदिर मस्जिद एक है, अमीर गरीब एक हैं, उपर्युक्त सभी या आत्मा परमात्मा एक है। तो कबीर के अनुसार क्या है? आत्मा और परमात्मा एक है। मतलब हम अगर अपने आप को खोजते हैं तो अर्थात हमारे अंदर ही ईश्वर हैं और हमें ईश्वर प्राप्त हो जाएंगे। तो हमारी अंतरात्मा ही हमारा परमात्मा है। अब है क्वेश्चन नंबर 17। 17 में क्या है? औलिया शब्द से क्या तात्पर्य है? संत, महात्मा, फकीर या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पर औलिया से ये सभी तात्पर्य है, संत, महात्मा, फकीर सभी ही मतलब होता है। तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ शब्दों के अर्थ आ रहे हैं। सिर्फ आपको लेखक परिचय, पाठ परिचय या व्याख्याओं को या ncert सोल्यूशन से नहीं पढ़ने, शब्दार्थों को भी पढ़ने हैं। क्यों? क्योंकि इनसे भी क्वेश्चंस बनते हैं। जब आप अर्थ नहीं समझेंगे तो व्याख्याएं भी नहीं समझ सकते हैं। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। 18 में क्या दिया है? खाला कौन होती है? खाला शब्द इस्तेमाल किया गया है ना हमारे पद में, तो वो खाला कौन है? मौसी, माँ की बहन, उपरोक्त दोनों या बहन। तो यहाँ पर खाला का तात्पर्य होता है मौसी या माँ की बहन, दोनों ही हमारा सही है। अब है क्वेश्चन नंबर 19। 19 में क्या है? पहले पद में कबीर जी ने किस पर प्रहार किया? तो हमारे सामने दो पद दिए गए, तो उसमें जो पहला पद है उस पर वो किस पर प्रहार कर रहे हैं, मतलब अपने शब्दों के जरिए वो किस पर कटाक्ष करने की कोशिश करते हैं। तत्कालीन समाज व्यवस्था पर, हिंदू और मुसलमान के धर्म आचरण पर, नास्तिक लोगों पर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हम हमने वहां पर देखा है कि किस तरीके से वो बताते हैं कि हिंदू जो है वो अपने लोटे को तक छूना नहीं देते हैं, और तुर, जो तुर्क होते हैं वो किस तरीके से जो है वो एक मुर्दे को घर लाकर पकाते हैं। ये सभी चीजें जो हैं उसमें बताई गई हैं। तो यहाँ पर उनको क्या बताया गया है कि हिंदू और मुसलमान के धर्म आचरण के बारे में बताया गया है कि कहने को तो वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं मगर धर्म के प्रति उनका आचरण किस प्रकार का है, ये चीज उन्होंने दर्शाई है। तो यहाँ पर क्या है जो है दूसरा हमारा एकदम सही है, हिंदू और मुसलमान के धर्म के आचरण के ऊपर कटाक्ष किया है। अब है क्वेश्चन नंबर 20। 20 में क्या दिया है? पहले पद को पढ़कर हिंदू और मुसलमान के विषय में क्या पता चलता है? यानी हिंदू और मुसलमानों के बारे में हमें पता क्या चलता है? दोनों अपने धर्म के प्रति निष्ठावान हैं, यानी कि वो अपने धर्म को बहुत अच्छे से मानते हैं।
दोनों सही मार्ग का अनुसरण कर रहे हैं, मतलब हिंदू और मुसलमान दोनों ही सही रास्ते पे हैं, वो कोई गलत कार्य नहीं कर रहे हैं। दोनों धर्म की रूढ़ियों का अंधा अनुसरण करते हैं, मतलब धर्म की जो रूढ़ियां, जो गलत बातें हमें पता चल गई हैं, हम उनको बस आंख बंद करके फॉलो करते चले जा रहे हैं, वो चीज को हम ध्यान भी नहीं देते कि गलत है क्या सही है, ये सब सब चीजें। उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सही क्या है? दोनों धर्म की रूढ़ियों का अंधा अनुसरण करते चले जा रहे हैं कि मतलब कहीं है ही नहीं कुछ कि वो क्या समझें, उनको जो कुछ मिलता चला आ रहा है बस उसको आंखें बंद किए, अपनी अपनी सोच नहीं दे रहे हैं, अपने तर्क वितर्क सामने नहीं रख रहे हैं। ठीक है, ये होता चला आ रहा है, हम इसको करते चले जाएंगे, मगर इसके पीछे का क्या तर्क है, क्यों कर रहे हैं हम, किस लिए कर रहे हैं, इससे कोई मतलब नहीं है। अब है क्वेश्चन नंबर 21। 21 में है, कबीर जी ने मुसलमान पर किस प्रकार का कटाक्ष किया है? मुसलमान पर किस प्रकार का कटाक्ष किया है? अपने ही परिवार की बेटी को ब्याह कर लाते हैं, इनके इष्ट मांस खाते हैं, घर में बहुत साफ सफाई रखते हैं कि का और खा सही है। तो जैसा कि पद में इंगित है क्या चीज, कि वो अपने ही परिवार की बेटी को ब्याह कर लाते हैं और उनके जो इष्ट हैं यानी कि जो बड़े लोग हैं वो क्या है, वो मांस खाते हैं। तो यहां पर का और खा हमारा दोनों ही सही होगा। अब है क्वेश्चन नंबर 22। 22 में क्या है, कबीर जी ने हिंदुओं पर किस प्रकार कटाक्ष किया है? हिंदुओं को किस प्रकार से वो बोलते हैं कि ये लोग क्या करते हैं, उनके बारे में क्या चीज बताई है। अपनी बहुत बड़ाई करते हैं वो लोग, है, अपनी गागर तक को किसी को छूने नहीं देते, वेश्याओं के पैरों के पास पड़े रहते हैं, उपरोक्त सभी। तो यहां पर इन सभी बातों को जो है उन्होंने हमारे सामने रखा है कि सारी चीजें वो हिंदुओं पर भी कटाक्ष कर रहे हैं कि ये सारी चीजें ऐसे वो हिंदू करते हैं। अब है क्वेश्चन नंबर 23, पति के वियोग में विरहनी की कैसी दशा हो गई है। अब ये जो दूसरा पद हमारे सामने है जहां पर मुझे ईश्वर और कबीर जी ने पति पत्नी जैसे रिश्ते के बारे में बताया गया है। क्या दिया है, पति के वियोग में विरहनी की कैसी दशा हो गई। विरहनी मतलब पत्नी की कैसी दशा हो गई है। उसे भूख प्यास नहीं लगती है, उसे नींद नहीं आती है, वह रोती रहती है। का और खा सही है। तो वहां पर जो जैसा कि पद में दिया गया है क्या है, उसे भूख प्यास नहीं लगती है और उसको नींद नहीं आती है, ये दोनों ही सही है। तो यहां पर क्या होगा, का और खा हमारा सही है। कि देखिए का और खा हमारा बिल्कुल सही है।
अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर 24 पे। 24 में क्या है? दूसरे पद में प्रयुक्त बालम शब्द का क्या अर्थ है? जो दूसरा पद है उसमें बालम शब्द प्रयोग किया गया है, उसका अर्थ क्या है, क्या मतलब होता है? पति, प्रेमी, सखा या बंधु। तो यहां पर बालम से तात्पर्य किसका है? पति से। क्यों? क्योंकि वहां पर जो पति शब्द है, बालम शब्द जो है वो किसके लिए बताया गया है? ईश्वर के लिए बताया गया है। और विरह, विरहणी कौन है? कबीर हैं। वो पति की विरहा योगनी, योग में जल रहे हैं, विरहा अग्नि जो होती है वो उसमें बुरी तरीके से जल रहे हैं। तो यहाँ पर ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि दूसरे, अगर इन्होंने आश्रय अर्थ पूछा, अगर उन्होंने बालम का आश्रय पूछा होता तो वो चीज अलग हो जाती। तो यहाँ बालम का आश्रय ईश्वर से था। हम्म, किसका, कौन है आश्रय इसका? ईश्वर है। लेकिन यहाँ बालम का अर्थ पूछ रहे हैं तो वो हमारा क्या होगा? पति होगा। क्वेश्चन नंबर है 25। 25 में है कबीर किस भाषा का प्रयोग करते हैं? उनकी भाषा जो उन्होंने, वो कैसी भाषा का प्रयोग करते हैं? पंजाबी, खड़ी बोली, हिंदी, सदुकड़ी भाषा या ब्रज भाषा। तो उनकी भाषा कैसी है? सदुकड़ी भाषा, क्योंकि उनमें कई सारी भाषाओं का मेल है। जैसे कि अभी हमने देखा कि ब्रज भाषा है, अवधी है, उर्दू है, फारसी है, तत्सम शब्दों का भी बहुत सारा उसमें इस्तेमाल किया गया है। तो कई सारी भाषाएं उसमें मिली हुई हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? सदुकड़ी भाषा बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर है 26। 26 में है जीवन से क्या तात्पर्य है? जीवन शब्द जो है वो हमारे पहले पद में इस्तेमाल किया गया है, इसका क्या मतलब होता है? जीमना, भोजन करना, उपरोक्त दोनों या आभूषण। तो यहां पर जीवन से तात्पर्य है जीमना या भोजन करना, अर्थात सभी लोग बैठकर, जितनी स्त्रियां हैं क्या है वो साथ बैठकर भोजन करती हैं, तो वही चीज यहां पर बताई गई है। तो यहां उपरोक्त दोनों, दोनों अर्थ है, तो हम क्या लगाएंगे? उपरोक्त दोनों ही सही है। अब है क्वेश्चन नंबर 27, कबीर का जन्म कहाँ हुआ? मतलब उन्होंने जन्म कहाँ पर उनका हुआ था? काशी, मथुरा, अयोध्या या आगरा। तो हम सभी को जैसे पता है कि कबीर जी का जन्म जो है वो काशी में हुआ था। क्वेश्चन नंबर है 28, कबीर की मृत्यु कब हुई? मतलब उनका देहावसान कब हुआ? 1511, 1513, 1515 या 1518। तो कबीर जी की मृत्यु हुई है 1518 में। देखिए सन आपको याद रखना बहुत जरूरी है। जितने भी राइटर आएंगे सभी, जो भी चैप्टर आप पढ़ते हो, जो भी राइटर हैं, आपके पोइट हैं, कवि हैं, लेखक जिनको हम बोलेंगे, उनके जो भी सन है, इंपॉर्टेंट सन, जैसे कब उनका जन्म हुआ, कब उनकी मृत्यु हुई, किस सन में उनको पुरस्कार प्राप्त हुआ या उन्होंने किसी शिक्षा से रिलेटेड कोई डिग्री प्राप्त करी, कुछ भी है, तो इन सन, सन जितनी भी डेट्स हैं आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है।
अब है क्वेश्चन नंबर 29। 29 में है कबीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? कबीर जी की मृत्यु कहाँ पर हुई थी? काशी, मगरहर, अयोध्या या मथुरा? तो उनकी मृत्यु हुई थी कहाँ पर? मगरहर में उनकी मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर है थर्टी। थर्टी में क्या है? विरहनी स्वामी के लिए कितनी व्याकुल है? विरहनी जो है वो स्वामी अर्थात अपने पति के लिए कितनी व्याकुल है वो। जितना चांद चकोर के लिए होता है, मोर बादल के लिए होता है, प्यासा पानी के लिए होता है, किसान वर्षा के लिए होता है। तो पद में कैसे दिया है? जैसा प्यासा पानी के लिए पा जो है व्याकुल होता है, उसी तरीके से विरहनी जो है वो अपने स्वामी के लिए व्याकुल है। व्याकुल मतलब परेशान है, उनसे मिलने के लिए तड़प रही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, थर्टी वन है कबीर किस भक्ति मार्ग को सही मानते हैं? यानी कि कौन से भक्ति मार्ग को उन्होंने एकदम सही माना है। तो अब जैसे ये क्वेश्चन है, इस तरीके के क्वेश्चन आपको कहाँ मिलेंगे? जब आप कबीर के जीवन परिचय से नीचे उनकी काव्यगत विशेषताओं में आएंगे तब आपको इस तरीके के वहां पे कई चीजें पढ़ेंगे। तो इसलिए हम बोलते हैं ना कि जीवन परिचय पढ़िए, काव्यगत विशेषताएं पढ़िए, पाठ परिचय पढ़िए, बहुत सारी चीजें उसके अंदर लिखी होती हैं। तो ये ऐसे क्वेश्चन आपको वहीं पर मिलेंगे। तो वो मानते हैं कि भक्ति मार्ग के लिए आपको तीर्थ यात्रा करनी चाहिए, आपको अनुष्ठान करने चाहिए, मतलब हवन करिए, पूजा करिए, अर्चना करिए, कथा करिए, पाठ करिए, बहुत कुछ करिए, ये सब चीजें करते हैं सहज भाव से। यानी कि भक्ति क्या है, वो हमारे अंतर्मन से जागती है। तो हम सहज ही, जब हमारा अंतर्मन साफ होगा तो हम अपने ही आप जो है वो ईश्वर की भक्ति में रम जाएंगे। योग से कहने का मतलब तप करिए, योग तपस्या करिए, तब आपको आएगा। तो कबीर कैसी भक्ति मार्ग को सही मानते हैं? वो सहज भाव को, मतलब अपने मन की शुद्धि रखिए, जो है अंदर ईश्वर आपके अपने आप व्याप्त हो जाएंगे, आपको कुछ करने की जरूरत, और आपको ईश्वर मिल भी जाएंगे, बस आपको अपना मन शुद्ध रखना है। क्वेश्चन नंबर है थर्टी टू। थर्टी टू में है कबीर के गुरु का क्या नाम था? भाई सभी को कोई ना कोई गुरु प्राप्त होते हैं, तो उनके गुरु कौन थे? नारायण नंद, वल्लभाचार्य, विट्ठल नाथ या रामानंद? तो कबीरदास जी के जो गुरु थे वो कौन थे? रामानंद जी। रामानंद जी उनके गुरु थे। क्वेश्चन नंबर है थर्टी थ्री। थर्टी थ्री में है कबीर के काव्य में निम्नलिखित में से क्या नहीं मिलता है? जो उनका काव्य हम पढ़ते हैं उसमें यहाँ चार चीजें दी हैं जो हमें नहीं मिलता है। हम्म तो क्या है वो? गुरु के प्रति आस्था, उनके गुरु रामानंद जी थे तो उनके प्रति आस्था हमें उनके दोहों और पदों में देखने को भी मिलती है।
फिर है आत्मबोध, यानी कि आप अपने अंदर के अपनी अंतरात्मा का बोध करिए, जागिए, ये सब भी हमें उनके पदों में मिलता है। सदुकड़ी भाषा है, ये भी मिलती है। फिर क्या है, मसनवी शैली, जो नहीं मिलती वो है मसनवी शैली। मसनवी शैली क्या होती है मैं आपको बता दें, शेर जो शायरियां लिखी जाती हैं, जो शायर होते हैं वो लिखने की जो शैली होती है उसको मसनवी शैली कहते हैं। तो इन्होंने शेरो शायरी तो करी नहीं है, तो वो शैली इनके में हमें नहीं मिलती है। तो मसनवी शैली का हमने आपको एक इनिशियल जो है वो इंट्रो दे दिया कि जो शेरो शायरी है उसको करने का जो तरीका होता है, कुछ उसमें नियम होते हैं, वो सभी चीजें क्या किसके अंतर्गत आती हैं, मसनवी शैली के अंदर आती हैं। तो ये जो है ये किस क्या, क्या कहलाती है, जो नहीं मिलती है कबीर जी के शैली में वो है मसनवी शैली, क्योंकि उन्होंने शेरो शायरी नहीं करी है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 34। 34 है, बालम आवो हमारे गेहरे में कबीर अपने आराध्य और स्वयं के बीच किस संबंध को मानते हैं? क्या किस संबंध को उन्होंने माना है? पति और पत्नी को, पत्नी और पति को, गुरु और शिष्य को, शिष्य और गुरु को। अब आप यहां थोड़ा सा कंफ्यूज होंगे, क्या भाई पति पत्नी हो या पत्नी या पति हो, बात तो एक ही है, यहां पर फर्क है। आपको थोड़ा सा ये चीज समझनी पड़ेगी। जब क्वेश्चन जिस ऑर्डर में पूछा जाता है आंसर भी हमें हमेशा उसी ऑर्डर में देना पड़ता है। तो यहां पर इन्होंने क्या दिया, बालम आवो हमारे गेह, ये चीज उन्होंने लाइन दी। अब उन्होंने क्या पूछा, कबीर में कबीर अपने आराध्य और स्वयं। तो पहले इन्होंने क्या पूछा, आराध्य, और बाद में पूछा स्वयं। तो आराध्य कौन है, पति है, और स्वयं कौन है, वो पत्नी है, विरहनी पत्नी। तो सही हमारा कौन सा है, पति पत्नी। देखिए क्वेश्चन जिस ऑर्डर में पूछा है आंसर, नहीं तो आप बोलोगे पति पत्नी हो या पत्नी पति हो। अगर आपने पत्नी पति पे लगा दिया तो ईश्वर पत्नी हो गया जो विरहिणी में तड़प रहा है, और कबीर कौन हो गए, पति हो गए जो आराम से बैठे हैं। तो ईश्वर तो नहीं तड़प रहे ना, तड़प कौन रहा है, कबीर तड़प रहे हैं। और कबीर कौन है, पत्नी के रूप में है, और पति के रूप में कौन है, ईश्वर है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी। तो आराध्य कौन है, आराध्य यानी कि ईश्वर जो है वो पति के रूप में है, और स्वयं कौन है, पत्नी के रूप में। तो इस ऑर्डर को आपको ध्यान रखना है। तो हमारा का वाला सही है, पति और पत्नी एकदम सही होगा। अब है क्वेश्चन नंबर 35। 35 में क्या है, इन पदों में कबीर की किस प्रकार की भक्ति दृष्टिगोचर होती है। अब ये जो हमने ध्यान से देखिए, पहले क्वेश्चन को हम देखते हैं, जो ये दोनों ही पद हमारे सामने आए हैं, तो किस प्रकार की दृष्टिगोचर यानी कि किस प्रकार की भक्ति हमारे सामने आ रही है, कैसी वो भक्ति कर रहे हैं। देखिए सख्य भाव, सख्य भाव मतलब जैसे मित्र होते हैं वैसी भाव से वो जो है भक्ति कर रहे हैं। दास से भाव मतलब वो प्रभु के दास बन गए हैं।
ऐसी भक्ति कर रहे हैं। वात्सल्य भाव, यानी कि ईश्वर को वे एक बच्चे की तरह प्यार कर रहे हैं, उनकी भक्ति कर रहे हैं। माधुर्य भाव, यहां पर क्या है, मधुरता के साथ, मतलब भाव कैसा है कि हम भक्त हैं, आप आराध्य हैं, सिंपल सा एक जो मधुर भाव होता है। तो आपने इनके दोनों पदों को पढ़ा है तो कैसा भाव है उसमें, ना वो उसके उनके दास हैं ईश्वर के, ना ही मित्र हैं और ना ही वो बच्चों जैसा कोई बिहेव कर रहे हैं। तो सही क्या है यहाँ पर, मधुर भाव से, मतलब जो एक भक्त और ईश्वर के बीच में मधुर संबंध होता है वैसा ही भाव है यहाँ पर, ये चीज बताई गई है। अब एक क्वेश्चन नंबर 36, 36 है, कबीर को किस बात में लज्जा का अनुभव होता है? कौन सी बात में उन्हें बहुत ही शर्म या लज्जा आती है, क्या बात है? क्योंकि सारा संसार उन्हें ईश्वर की पत्नी कहता है, इसलिए क्योंकि वह ईश्वर के सगुण रूप की आराधना करते हैं, इसलिए क्योंकि उन्हें ईश्वर अलौकिक है, क्योंकि उनके साथ ही उनसे ईर्ष्या करते हैं, क्योंकि उनके साथ के ही जो है उनसे ईर्ष्या करते हैं, इसलिए। तो सही क्या है इसका आंसर हमारे दूसरे वाले पद में, उन्हें लज्जा क्यों आ रही है? क्योंकि सारा संसार उन्हें ईश्वर की पत्नी कहता है, इसलिए उनको लज्जा आ रही है। दूसरा जो पद है हमारा, जो पति पत्नी का संबंध उन्होंने ईश्वर के साथ बताया है, उसमें ये चीज दी गई है। अब है क्वेश्चन नंबर 37, 37 में है, दूसरे पद में कामनी को बालम किस प्रकार प्यारे हैं? कामनी, कामनी जो है अब यहां पर पत्नी का पर्यायवाची होता है कामनी, हम्म तो कामनी को बालम किस प्रकार, बालम कौन है? पति, कामनी है पत्नी, यानी पत्नी को अपने पति किस प्रकार प्यारे हैं? जिस प्रकार प्यासे को जल से लगाव होता है, जिस प्रकार भंवरे को कली प्यारी लगती है, जिस प्रकार पक्षी को उड़ना प्यारा लगता है, जिस प्रकार चींटी को गुड़ प्यारा लगता है। तो यहां पर क्या है, जिस प्रकार प्यासे को जल से लगाव होता है वैसा ही कामनी को बालम से लगाव है, उसे वैसा ही यहां पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर है 38, कबीर जी कौन सी काव्य धारा के कवि हैं? कौन सी काव्य धारा के कवि माने जाते हैं? ये आपकी बुक में जो है देखिएगा, जब उनकी काव्यगत विशेषताएं शुरू होती हैं वहीं पर ये आंसर दिया गया है। अभी क्या है ये हम आपको समझाते हैं। पहला है ज्ञान मार्गी काव्य धारा, यानी कि वो दूसरों को ज्ञान प्रदान कर रहे हैं, ज्ञान देते हैं और ज्ञान खुद भी प्राप्त कर रहे हैं, तो वो ज्ञान के मार्ग पे भी चल रहे हैं। तो उनका जितना भी काव्य हम पढ़ेंगे हमें कहीं ना कहीं से सिर्फ ज्ञान ही प्राप्त होगा।
ऐसा ज्ञान जो हमारे अब किसी भी समय लिखा हो गया, भाई वो बहुत पहले 1398 के टाइम के समय जन्मे हैं तो उस समय का लिखा गया है, लेकिन तब भी वो हमें ज्ञान प्रदान करते रहते हैं। सूफी काव्य धारा न सूफी संतों जैसी उनकी काव्य धारा है, प्रेमाश्रय है, यानी प्रेम से लिप्त उनके सारे काव्य हमको मिलते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो हम उनके काव्य को जितना भी पढ़ते हैं तो हमने क्या देखा है कि हमको ज्ञान प्राप्त होता है, तो वो क्या है, ज्ञान मार्गी काव्य धारा के कवि माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर है थर्टी नाइन। थर्टी नाइन है, कबीर बेहाल क्यों हो उठे हैं? क्या हाल है कि वो बिल्कुल बेहाल हो उठे हैं? परमात्मा से वियोग के कारण, परमात्मा से सहयोग के कारण, परमात्मा से विद्रोह के कारण, या इनमें से कोई नहीं। तो कारण क्या है? परमात्मा से वियोग के कारण वो बिल्कुल विहो, वि, जो है बेहाल हो उठे हैं। अब परमात्मा पति पत्नी का बताया, अब उनसे बिल्कुल उनसे बिछड़े हुए हैं तो बहुत ही ज्यादा परेशान हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, ग्रह वन में कौन सा अलंकार है? ग्रह वन, अब यहां पर घर भी कैसा, जंगल जैसा, तो यहां पर एक विशेषण है एक विशेष्य है, ध्यान दीजिएगा, ग्रह और ठीक है जो क्या है, घर भी जंगल जैसा हो गया है, तो यहां पर जो है दोनों के बीच की जो दूरियां थी उनको खत्म कर दिया। दोनों एक विशेषण एक विशेष्य है, दोनों के बीच किसी भी तरह की दूरी ना होते हुए दोनों एक जैसे हो गए हैं कि ग्रह जंगल जंगल ग्रह ऐसा लग रहा है। तो यहाँ जहां पर दोनों ही शब्दों के बीच की यानी विशेषण और विशेष्य के बीच की सारी दूरियों को मिटा दिया जाता है, उनमें एकता ला दी जाती है, वहां पर कौन सा अलंकार होता है हमारा? रूपक अलंकार होता है। अब देखिए यमक नहीं है, यमक का मतलब क्या है? जहां पर एक ही शब्द दो बार इस्तेमाल हो और दोनों ही अर्थ अलग अलग हो, तो यहां पर ऐसा तो कुछ नहीं है, तो यमक अलंकार नहीं है। उपमा अलंकार नहीं है, यहाँ पर किसी से उपमा नहीं दी जा रही और उपमा के जो लाक्षणिक शब्द हैं अर्थात सासी से समसदृश, उन शब्दों को यहाँ इस्तेमाल नहीं किया गया, तो यहाँ पर उपमा अलंकार भी नहीं है। फिर रहा अनुप्रास अलंकार, यहाँ पर एक ही वर्ण की आवृत्ति कई बार नहीं हो रही, इसलिए यहाँ पर अनुप्रास अलंकार भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है, रूपक अलंकार होगा। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी वन। फोर्टी वन है, कबीर के पदों की भाषा में कौन सी भाषा के शब्द सम्मिलित नहीं है? ठीक है, अब देखिए यहां पर क्या है, उन्होंने क्या पूछा, कौन सी भाषा के शब्द सम्मिलित नहीं है। कौन कौन से सम्मिलित थे हम देखिए पढ़ चुके हैं, अब नहीं है वो हमें बताने हैं। पंजाबी, बुंदेली, उपरोक्त दोनों या अवधी। तो यहां पर जो उनकी भाषा में सम्मिलित नहीं है वो है पंजाबी, बुंदेली। तो यहां पर हम क्या लगाएंगे, उपरोक्त दोनों ही सम्मिलित नहीं है। अब उनकी भाषा में कौन कौन से थे, ब्रज भाषा थी, हम्म, अवधी थी, उर्दू थी, फारसी थी, ये भाषाएं थी ना। तो यहां पर जो सम्मिलित नहीं है वो है पंजाबी और बुंदेली, तो दोनों ही हम टिक करेंगे।
क्वेश्चन नंबर है 42। 42 है, बालम आवो हमारे गेहरे में गेह शब्द का पर्यायवाची क्या है? पहले तो गेह शब्द का अर्थ समझिए और फिर बताइए कि उसका पर्यायवाची क्या होगा। तो शब्द क्या है? गेह। गेह मतलब घर। अब घर का क्या होगा? घर, गृह, आवास, सदन, निकेतन, कुछ भी ले लीजिए। तो यहां पर तो सभी होंगे। तो सही क्या है? उपरोक्त सभी यहां पर जो है वो गेह के पर्यायवाची हैं। क्वेश्चन नंबर है 43। 43 में क्या दिया गया है? कामिन इनको बालम प्यारा जो प्यासे को नीर रे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहां पर क्या दिया है? कामिन को कामिन इनको है बालम प्यारा, हम्म, जो प्यासे को नीर रे। तो यहां पर क्या है, जिस तरीके से कामिन को जो है बालम प्यारे हैं, कैसे प्यारे हैं? जैसे एक प्यासे को पानी प्यारा होता है। तो यहां पर आप ये चीज देखेंगे कि वैसे तो हम यहाँ ज्यों शब्द से तात्पर्य ले सकते हैं कि ये उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, लेकिन हमारे सामने ऑप्शंस में ये नहीं दिया गया है। तो अगर ऑप्शन में दिया होता तो हम उसको ऐसा करते, लेकिन यहाँ ऑप्शन में नहीं है। तो ये इस चीज को हम इसको पहले डिनाई कर देते हैं। फिर उसके बाद हम यहाँ पर देखते हैं कि यहाँ पर कामिन का प्यार और प्यासे की प्यास को दोनों को एक रूपता में लाया गया है, तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा? रूपक अलंकार होगा। अब देखिए हम यहाँ पर हम फिर वही एक चीज अगर हम देखना शुरू करेंगे, एक एक अलंकार से मिलाइए। यमक अलंकार, यहाँ पर देखिए एक ही शब्द दो बार नहीं आया, हम्म, कि जिसका अर्थ अलग अलग हो, तो यमक अलंकार नहीं होगा। श्लेष अलंकार यानी कि एक ही शब्द से कई अर्थ चिपके हों, ऐसा भी नहीं हमको देखने को मिल रहा है, इसलिए श्लेष अलंकार नहीं है। उपमा अलंकार, यहाँ पर जो हम ये नहीं देख रहे, एक की उपमा दूसरे से नहीं कर रहे, यहाँ पे समरूपता दिखा दी है, ऐसा नहीं बोल रहे कि ये ऐसा है, तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं, दोनों में समानता दिखा दी है, तो इसलिए उपमा अलंकार भी नहीं है। तो सही हमारा क्या है? रूपक अलंकार हमारा एकदम सही होगा। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 44 पे। 44 में है, सब सखियां कहें कबीर में कौन सा अलंकार है? तो अब ध्यान से अगर आप देखोगे, सब सखियां कहें, तो यहां पर एक ही वर्ण की आवृत्ति कई बार हुई। सब सखियां में सा वर्ण की आवृत्ति है, कहें कबीर में का वर्ण की आवृत्ति है, इसलिए यहां पर क्या होगा हमारा? अनुप्रास अलंकार होगा। वर्ण की आवृत्ति, जहां पर एक ही वर्ण की आवृत्ति कई बार हो और जो है सूक्ति में या जो वाक्य में चमत्कार उत्पन्न करे, वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। तो यहां पर अनुप्रास अलंकार है।
क्वेश्चन नंबर है 45। 45 है, दुखिया देह कोई कहे में कौन सा अलंकार है। देखिए उन जितने हाँ, कबीर जी के आप पढ़ेंगे ना उसमें अलंकार बहुत सारे पाए जाते हैं, लेकिन खास तौर से उनमें जो पाया जाता है वो है अनुप्रास अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार, रूपक अलंकार और उपमा अलंकार। ये उनकी प्रमुखता रही है। ये चार अलंकार उनके पदों में खास तौर से पाए जाते हैं। तो आप यहां पर देख रहे हैं कि फिर से दुखिया देह में दावण की आवनति हुई है और कोई कहे में कावण की आवनति हुई है, इसलिए यहां पर कौन सा होगा हमारा अनुप्रास अलंकार होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 46 पे। 46 है, कबीर जी के यह दोनों ही पद किसके द्वारा संकलित और संपादित किए गए हैं? मतलब किसने इन पदों को एकत्र किया है और फिर उनको छपवाया है? तो ये कौन, किसने किया है? विट्ठलनाथ तिवारी, पारसनाथ तिवारी, ब्रजभूषण तिवारी या विजय तिवारी। तो इन पदों को संकलित और संपादित करने का कार्य किया है पारसनाथ तिवारी जी ने। तो जब आप इनके पाठ परिचय को पढ़ेंगे तो उसी में देखिए आखिर में ये पाठ परिचय में दिया गया है। तो ये पारसनाथ तिवारी द्वारा संकलित और संपादित है। क्वेश्चन नंबर है 47। 47 है, कबीर जी के इन पदों को कहां से लिया गया है? अब भाई देखिए उन्होंने बहुत सारा लिखा है, तो ये कबीर कहां से, जो दो पदा हैं ये हमारे पास कहां से लिए गए हैं? कबीर वाणी से, कबीर व्याख्या से, कबीर व्याख्यान से या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये जो लिए गए हैं दोनों ही पद ये कबीर वाणी से लिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर है 48, कबीर जी की कुछ रचनाएं किस पवित्र ग्रंथ में संकलित की गई हैं? कौन सा ऐसा पवित्र ग्रंथ है जिसमें कबीर जी की दोहों को सम्मिलित किया गया है, उनके पदों को सम्मिलित किया गया है? वो पवित्र ग्रंथ है रामचरितमानस, गुरु ग्रंथ साहब, गीता या उपरोक्त कोई नहीं। तो वो पवित्र ग्रंथ है गुरु ग्रंथ साहिब में जो है कबीरदास की दोहों को सम्मिलित किया गया है। क्वेश्चन नंबर 49, कबीर जी की रचनाएं मुख्यतः किस में संग्रहित हैं? जो उनकी सभी रचनाएं हैं सब है उस किस नाम से संग्रहित की गई हैं, सब इकट्ठा किस नाम से की गई हैं? कबीर ग्रंथावली, सबद ग्रंथावली, साखी ग्रंथावली या कबीर रत्नावली। तो वो संकलित हैं हमारी सभी कबीर ग्रंथावली नाम से, ये सभी संकलित की गई हैं। क्वेश्चन नंबर है 50। 50 में है कबीर शुरू से ही किसकी संगति में रहे हैं? उन्होंने बहुत जो है लोगों का मतलब परिवार उनका रहा, ठीक है, लेकिन वो परिवार के अलावा भी काफी हद तक लोगों की संगति में बाहर रहे। तो वो किसकी संगति में ज्यादातर रहते थे? आपका संगति का मतलब है फ्रेंड सर्कल, जो आपका फ्रेंड सर्कल होता है वो कैसा था, फ्रेंड सर्कल आपका कैसा होता है वो था। तो वो किसके संपर्क में रहे, संतों के, फकीरों के या साधुओं के? तो यहाँ हम बोलेंगे उपरोक्त सभी के संपर्क में वो रहे, उनकी संगति में रहे। कि आ रही है नंबर पहली जो साखी है, क्या दिया है? अरे इन दो राह न पाई, हिंदू अपनी करे बड़ाई, गागर छुअन न कोई न देई, वेश्या के पायन तर सोवे, यह देखो हिंदुआई। मुसलन मुसलमान के पीर औलिया मुर्गी मुर्गा खाई, खाला केरी बेटी ब्याह घरई में करें सगाई, बाहर से एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़वाई, सब सखियां मिली जेवन बैठी घर भर करे बड़ाई। हिंदुअन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, कहे कबीर सुनो भाई साधो कौन राह है जाई। तो अब यहाँ पर जो है, जो धर्म होते हैं, उनके जो आडंबर हैं, उनकी बातें हैं, उन्हीं पर यहाँ पर कटाक्ष किया है कबीर जी ने। क्या बोलते हैं? अरे इन दो राह न पाई, मतलब इन दोनों ने कोई राह नहीं पाई। इन दोनों से तात्पर्य है हिंदू और मुसलमानों से, यानी कि अलग अलग धर्मों के। तो यहाँ पर सिर्फ दो धर्मों का ही उन्होंने उदाहरण दिया है। तो क्या बोल रहे हैं? हिंदू अपनी करे बड़ाई गागन छुए न दई। वो हिंदू बोलते बहुत हम पाक धर्म पवित्र वाले हैं, अपनी गागर तक यानी कि पीने पानी का जो बर्तन होता है वो किसी को छूने तक नहीं देते, क्योंकि जिस समय कबीर दास जी थे उस समय बहुत छुआछूत हुआ करती थी। तो छूने के मतलब पीने खाने के जो बर्तन है वो किसी को छूने का परमिशन नहीं होती थी। लेकिन वेश्या पायन तर सोए यह देखो हिंदुवाई, दिन में क्या करते हैं ये लोग जो है वो अपने पीने का बर्तन भी किसी को छूने नहीं देते, और रात में क्या होता है वो वेश्याओं के पैरों तले पड़े रहते हैं, सारी रात वहीं पर गुजारते हैं। ये देखिए इनकी हिंदुआई। आगे बोलते हैं मुसलमान में पीर औलिया मुर्गा मुर्गी खाएं, यानी कि मुसलमानों में क्या होता है पीर औलिया, जैसे जो बड़े महंत टाइप के होते हैं उन लोगों के बारे में बात हो रही है जिनको बहुत ज़्यादा ज्ञान होता है। ये लोग जो हैं मुर्गा और मुर्गी खाते रहते हैं, मतलब अपने धर्म को पहले ही भ्रष्ट करते रहते हैं। खाला केरी बेटी ब्याह घर ही में करें सगाई, यानी खाला यानी कि अपनी ही बहन की बेटी वगैरह से ये ब्याह कर लेते हैं, सगाई कर लेते हैं, अपने ही रिश्तों में, खून के रिश्तों में ये सागी शादी और ब्याह कर लेते हैं। बाहर से एक मुर्दा मुर्दा लाएं धोए धाए चढ़ाई, सब सखियां मिली जीवन बैठी घर घर करे बढ़ाई, घर भर करे बढ़ाई। तो अब यहाँ कह रहे हैं कि बाहर से एक मुर्दा लाते हैं, अर्थात तात्पर्य यहाँ कि मरा हुआ जानवर जैसे मुर्गा है, बकरा है, ये सब लेके आते हैं घर से, धोते धाते और पकाते हैं और सब जो है ना मिलकर एक ही थाली में बैठकर खाते रहते हैं और बड़ा बड़ाई करते रहते हैं। अब बताइए कि इस तरीके से कैसे होता है, ये भी गलत उन्होंने बताया। हिंदुअन की हिंदुआई देखी तुर्कन की तुर्काई, कहें कबीर सुनो भाई साधु कौन राह है जाई। तो वो बोलते हैं कि मैंने हिंदू की हिंदुआई भी देख ली, तुर्कन की तुर्काई, ये समझ में नहीं आ रहा कि ये दोनों किस राह पे जा रहे हैं। मतलब दिन में भी तो बड़ा अपनी बड़ाई वगैरह करते हैं, लेकिन जो है उसी के साथ ही ये लोग बहुत सारे बुरे कर्म भी करते हैं। तो ये पहली साखी। अब दूसरे में क्या बोल रहे हैं, बालम आवो हमारे गहरे, तुम बिन दुखिया देहरे। सब कोई कहे तुम्हारी नारी, मोको लागत लाज रे। दिल में नाही न लगाया, तब लग कैसे स्नेह रहे। अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रह बन धरे न धीर रे। कामिन को है बालम प्यारा, ज्यों प्यासे को नीर रे। है कोई ऐसा पर उपकारी, पिवासे को पिव सो को कहे सुनाए रे। अब तो बेहाल कबीर भयो, बिन देखे जिव जाए रे। तो यहाँ पर जो सामने रखा है, आपको ऐसे पढ़ के लग रहा होगा कि कोई प्रियता, जो प्रियता या प्रेम प्रे, प्रेयसी होती है वो अपने प्रेमी से विरहा में है, इसलिए ये सारी कह रही है उसको ना खाना लग रहा है ना भूख लग रहा है। लेकिन इसका एक दूसरा तात्पर्य है। यहाँ कबीर दास जी ने क्या किया है, ईश्वर को जो है पति बताया है, यानी प्रेमी बताया है, और अपनी आत्मा को प्रेयसी बताया है कि किस तरीके से उनकी आत्मा, जैसे एक प्रेमिका होती है, अपने प्रियतम अर्थात परमात्मा से मिलने के लिए बेचैन है। तो क्या बोल रहे हैं, बालम आवो हमारे गृह में, या तो यहाँ बालम से तात्पर्य है ईश्वर से, वो ईश्वर को बुला रहे हैं कि हमारे घर आइए। तुम बिन दुखिया दे रहे, तुम्हारे बिना जो है ना ये पूरा शरीर ही ये दुख का भंडार बन चुका है। सबको ही कहे तुम्हारी नागी मोरो मोको लागत लाज रे। सब लोग बोलते हैं कि ये तुम्हारी ही जो है नारी है, और मगर मुझको लाज लग रही है। मतलब क्या बोलते हैं, आत्मा का घर कहाँ है, परमात्मा के पास है, सब यही बोलते हैं ना। तो यहाँ तुम्हारी नारी यानी कि ये आत्मा तो बोलते हैं कि वो प्रियतम की है, लेकिन मुझे तो बड़ी ही शर्म आती है, अर्थात मैं आपसे मिलने के लिए तत्पर हूँ। दिल में नहीं लगाया तब लग कैसा स्नेह रे। जब मैंने आपको दिल से ही नहीं लगाया तब इतना स्नेह क्यों हो रहा है मुझे। मैंने तो आपको इतना चाहा नहीं सकता, लेकिन तब भी मेरा मेरी आत्मा जो है वो बेचैन है आपसे मिलने के लिए। अन्न न भावे नींद न आवे, ग्रह बन बन धरे न धीर रे। मतलब ना मुझे अन्न अच्छा लग रहा है, ना पानी अच्छा लग रहा है, और ना ही मुझे ये घर द्वार सब कुछ अच्छा, वन जंगल कुछ भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। कामिन को है बालम प्यारा, जो प्यासे को नीर नहीं। कामिन यानी कि आत्मा को कौन प्यारा है, जय प्रियतम प्यारा, अर्थात परमात्मा प्यारा। जिस तरीके से प्यासे व्यक्ति को पानी की चाहत होती है, उसी तरह मेरी आत्मा को आपकी चाहत है। है कोई ऐसा पर उपकारी पिवासे को सुनाए रहे, मतलब ऐसा कोई उपकारी है जो मेरी आत्मा को परमात्मा से मिलवा ले, अर्थात हम दोनों के बीच जो विरह है वो समाप्त हो जाए। अब तो बेहाल कबीर भयो, बिन देखे जिव जाए रे। मतलब अब कबीर कह रहे हैं कि मेरी हालत तो बहुत ही बुरी हो चुकी है, मैं बिना देखे ही आपको जिए जा रहा हूँ। अब मेरी क्या है, एकदम मतलब ऐसी कंडीशन है कि मैं किसी भी वक्त अपने प्राण को त्याग सकता हूँ, मेरी बहुत ही बुरी हालत है।
तो यहाँ पर ये द्विअर्थी आपका पद है, ध्यान रखिएगा। पहला अर्थ तो यहाँ देख ऐसे लग रहा है कि ये वियोग वर्णन में है, यानी नायक नायिका जो है वो पूरी तरीके से विक्षिप्त है। लेकिन अगर इसके पीछे के अर्थ को जाएंगे तो इसके अंदर शांत रस है, यानी कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर सिर्फ ईश्वर की ही चाहत है यहाँ पर। चलिए अब इनके पदों को के सार को समझ लेते हैं क्या दिया है। प्रस्तुत पद परम पारसनाथ तिवारी द्वारा संकलित कबीर वाणी से लिया गया है। ध्यान रखिए, कबीर वाणी के ही कुछ पद यहाँ पर प्रस्तुत किए गए हैं। कबीर ने प्रथम पद में हिंदू और मुसलमान दोनों के धर्माचरण पर प्रहार करते हुए उनकी कड़ी आलोचना की है। उन्होंने दोनों धर्मों में व्याप्त विभिन्न आडंबरों को उजागर किया है और साथ ही उनके अनुयायियों को प्रेरित करने करते हुए कहा है कि वह जिस राह पर चल रहे हैं वह उन्हें पतन की ओर अग्रसर कर रहा है। कहने का मतलब है ये दोनों ही अपने धर्म को बहुत ही बड़ा बताते हैं, सब कुछ बताते हैं, लेकिन ये सिर्फ दिखावा है, आडंबर है। ये सब चीज़ें मतलब आप देखेंगे कि इसके पीछे तो वो कुछ और ही है, लेकिन जबकि ये सारे जो मेरा धर्म अच्छा, मेरा धर्म अच्छा, और जो अपने धर्म की आड़ पर ये लोग कार्य करते हैं वो सभी क्या कार्य है, वो इनको पतन यानी कि विनाश की तरफ लेकर जाने की, मतलब ये धर्म कहीं ना कहीं विनाश की तरफ जा रहा है। दूसरा पद है, दूसरे पद में कबीर ने ब्रह्म को प्रियतम और स्वयं आत्मा को विरहणी स्त्री के रूप में प्रस्तुत किया है। यानी परमात्मा क्या है, वो ईश्वर को क्या बताया हुआ है कि प्रियतम बताया है, और अपनी आत्मा को क्या बताया है, प्रेयसी, यानी कि विरह में तड़पती हुई प्रेमिका को बताया है। साथ ही प्रियतम के घर लौट आने की आकांक्षा व्याप्त की है कि जल्दी ही प्रियतम घर को आ जाए, ये इच्छा भी उन्होंने व्यक्त की है। इस प्रकार कबीर ने प्रेम और भक्ति के मार्ग को श्रेष्ठ बताया है। जब तक जीव यानी अर आत्मा ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक उसका कल्याण होना अत्यंत कठिन है। यानी कि ये जो आत्मा है इसको संतुष्टि कहीं जा कहाँ जाकर मिलती है, जब वो परमात्मा से मिल जाता है, अर्थात उसे ब्रह्म ज्ञान प्राप्त हो जाता है, ईश्वर द्वारा दिया गया ज्ञान प्राप्त जब हो जाता है तभी उसको शांति मिलती है। तो याद रखिएगा जो दूसरा पद है वो द्विअर्थी है, दोनों ही अर्थ को आपको हमने समझा दिया। दोनों ही यहाँ पर जो इसके अर्थ को पूछें, तात्पर्य पूछें, आश्रय पूछें, आपको ध्यान रखना है कि उसी हिसाब से आपको उत्तर देना है। अब है इसी पर प्रश्न संख्या एक, कबीर ने हिंदुओं की किस कुरीति का वर्णन किया है? उन्होंने क्या बताया है कि ये लोग कैसे ढूंढ करते रहते, कुरीति यानी कि दिन में अपने पानी को भी नहीं छूने देते और रात में वो वेश्याओं के पैरों तले पड़े रहते हैं। इस कुरीति को यहाँ पर बताया है। संत कबीर कवि कबीर हिंदुओं की कुरीति का वर्णन करते हुए कहते हैं हिंदू स्वयं को उच्च मानते हैं, इसीलिए अन्य वर्ग के द्वारा अपने मटके यानी पीने के पानी का पात्र भी छूने पर अपवित्रता का ढोंग करते हैं, यानी कि दूसरा कोई उनके पीने के मटके को छू ले तो वो अपवित्र हो जाता है, इस तरह का वो ढोंग करते हैं। किंतु दूसरी ओर जब वे वेश्या के चरणों के नीचे सोते हैं तब उनका हिंदुत्व कहाँ चला जाता है। मतलब जब वो क्या करते हैं, हिंदू अब अपने आप को तो बड़ा बता रहे हैं, लेकिन जब वो वेश्याओं के पैरों में पड़े हुए सोते रहते हैं तब उनको छूत पकाई नहीं समझ में आती कि ये छूत रहे, अपवित्र है, अपवित्र है, ऐसा कुछ वो तब नहीं सोचते हैं। तब उनकी उच्चता या पवित्रता नष्ट नहीं होती है। यानी कि अपने पानी के बर्तन को अगर कोई उनके छू ले तो वो अपवित्र हो जाता है, लेकिन खुद वो क्या करें, वो दूसरे अपवित्र इंसान के पैरों में पड़े रहें तो वो गलत नहीं है। क्वेश्चन नंबर टू है, कवि किसका आवाहन कर रहा है और क्यों? ये दूसरे पद से लिया गया प्रश्न है। किसको बुला रहे हैं? वो ईश्वर को बुला रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने आप को क्या बताया, विरह में तड़पती हुई स्त्री के समान व्यक्त किया है। कवि ने स्वयं को आत्मा और ईश्वर को परमात्मा के रूप में चित्रित किया है। अतः आत्मा यानी कि कवि ये परमात्मा का आह्वान करे, क्योंकि परमात्मा रूपी प्रियतम की उपेक्षा भाव के कारण आत्मा रूपी प्रियतम वियोग से विला है। उसे ना तो भोजन अच्छा लगता है और ना ही नींद आती है। वह कहीं भी धैर्य को धारण नहीं कर पा रही है, वह परमात्मा के मिलन के लिए तड़प रही है। तो उन्होंने किसका आह्वान किया है? उनकी आत्मा परमात्मा का आह्वान कर रही है, क्योंकि उन्हें ना खाना अच्छा लग रहा, ना पानी अच्छा लग रहा, ना उन्हें नींद आ रही है, उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा, ना उन्हें घर में अच्छा लग रहा है, ना वन अच्छा लग रहा है, कहीं पे भी उनको जो है एक तरीके की जो हमें शांति चाहिए होती है वो कहीं पर भी उनको प्राप्त नहीं हो रही है। इस कारण वो परमात्मा का आह्वान कर रहे हैं कि वो उनको मिल लें। प्रश्न संख्या तीसरा है, प्रेमी के न मिलने पर कबीर की स्थिति कैसी हो गई है, क्यों, स्पष्ट कीजिए। तो अब उनकी स्थिति कैसी है, तो उन्होंने क्या बताया कि जैसे बिन प्यासा कोई तड़पता, जिस प्यासे व्यक्ति को जैसे पानी की आस होती है, वो पानी के लिए तड़पता रहता है, वैसे ही उनकी आत्मा परमात्मा के लिए तड़प रही है कि किसी तरीके उनसे मिल लें। तो क्या है, प्रेमी के ना मिलने पर कबीर की स्थिति प्यासे व्यक्ति के समान हो गई है, क्योंकि प्रियतमा को अपना प्रियतम उसी प्रकार प्रिय है जैसे प्यासे को पानी अच्छा लगता है। अर्थात जिस प्रकार कोई प्यासा पानी के लिए तड़पता है, उसी प्रकार आत्मा परमात्मा के लिए तड़पती है। प्रियतम के बिना कवि की आत्मा व्यथित हो चुकी है और यह आत्मा अपने परमात्मा से मिलने को तड़प रही है। यानी कि वो बहुत ही ज़्यादा परेशान है, व्यथित है, बस किसी तरीके से वो अपने प्रियतम से मिल लेना चाहती है। प्रश्न संख्या चार है, कबीर की भाषा पर टिप्पणी कीजिए। कबीर एक ऐसे संत थे जो बहुत ही ज़्यादा उन्होंने जगह जगह घूमा है और घूम घूम के सभी धर्मों की अच्छी अच्छी बातों को अपने पदों, अपनी साखियों में उन्होंने समाग्रहित किया। तो जब वो बहुत जगह घूमे ना, तो उनके घूमने के कारण क्या हुआ, उनकी भाषा में हर जगह के स्थानीय शब्द भी आते गए।
हर हर भाषा, हर जगह की भाषाओं के जो शब्द हैं उन्होंने इस्तेमाल किए। इसीलिए इनकी इनकी भाषा को खिचड़ी भी कहा जाता है, क्योंकि हर एक तरह का मेल उसमें मिलता है। तो इसको आप क्या देखेंगे, लिखेंगे, कबीर की भाषा को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सदुकड़ी अथवा पंचमेल खिचड़ी कहा है, यानी कि बहुत तरह की चीज़ें उसमें मिल जाएं तब वो खिचड़ी बन जाती है ना, इसी तरीके से उनकी भाषा कई भाषाओं के मिश्रण से बनी है। उनकी भाषा में खड़ी बोली, ब्रज, बुंदेली, पंजाबी, राजस्थानी, अपभ्रंश तथा अरबी फारसी के शब्दों का प्रयोग हुआ है। तो मतलब उसमें आप देखेंगे बहुत सारी भाषाओं के शब्द हैं। भाषा सदैव उनकी अनुगामिनी रही, यानी कि उनके उनको हमेशा रास्ता दिखाती रही। हर मतलब हम ये नहीं बोल रहे कि खाली वो हिंदी हिंदी भाषा को ही जानते थे, उन्होंने उर्दू उर्दू भी ली। अब उन्होंने अगर अरबी फारसी में कोई चीज़ अच्छी देखी तो उन्होंने वहाँ के भी शब्दों को ग्रहण करना शुरू कर दिया। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसीलिए इन्हें वाणी का डिक्टेटर कहा है, यानी कि उन्होंने कमांड रखी है कि मतलब आप मानिए कि बोलता है ना कि कोई एक व्यक्ति किसी एक भाषा पे कमांड रख सकता है, लेकिन कबीर दास ने क्या अलग-अलग भाषाओं के शब्दों को लेकर भाषा में इतना बढ़िया मेल बनाया कि इसीलिए इसको बोला गया डिक्टेटर। यानी कि वो जैसे डिक्टेटर होता है ना, वो अपने हिसाब से शासन चलाता है, उसी तरह कबीर दास जी ने अपनी भाषा का निर्माण खुद अपनी ही शर्तों पर किया और इसमें उन्होंने अलग-अलग तरह के भाषाओं को लिया। इसीलिए हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उन्हें भाषा का डिक्टेटर यानी वाणी का डिक्टेटर भी कहा है। तो इस तरीके से ये पूरा हमने आपको पद समझा दिए, उनके अर्थ भी आपको बताए, साथ ही सार बताया, कुछ क्वेश्चन आंसर्स भी किए, तो ये चैप्टर आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो जब भी कोई टेस्ट एग्जाम हो इसको आप पढ़ के ज़रूर जाइएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी इस वीडियो से। तो ये जो हमारा चल रहा है आपका, हम पढ़ रहे थे अपना वन शॉट रिवीजन। तो वन शॉट रिवीजन हम देखें कैसे, कहाँ पर देखें, क्या करें, या अगर इस चैप्टर का हम डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं तो हम कहाँ देखें। तो उसके लिए सिंपल है, आपको हमारे चैनल Magnet Brains पर आना है। जैसे ही आप यहाँ पर आओगे तो आपके सामने जो पेज ओपन होगा उसमें आपको दिखेगा cbse इंग्लिश मीडियम। तो आप cbse इंग्लिश मीडियम जैसे ओपन करोगे उसके बाद आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी होगी। अब आपकी क्लास क्या है, 11th। तो आप 11th को क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे 11th में पढ़ाए जाने वाले सारे ही आपके सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। तो जो भी सब्जेक्ट आपको पढ़ना है आपको वहाँ पर वॉच now लिखा हुआ है। अब मान लीजिए आपको हिंदी अगर देखना है तो वहाँ पर आप वॉच now लिखा है, उसको आप क्लिक करोगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर देखिए हिंदी की पूरी प्लेलिस्ट आ जाएगी। तो जो भी बुक पढ़नी है आपको, जो भी चैप्टर पढ़ना है आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने वीडियो स्टार्ट हो जाएगा इस तरीके से। वीडियो देखिए, अपनी सभी डाउट्स को क्लियर कीजिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप जब भी जो भी, जैसे आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आप डिटेल एक्सप्लेनेशन देखेंगे, ncert सोल्यूशन देखेंगे। इसके अलावा हमारा सारा ही मटेरियल mcqs भी है, वन शॉट भी है, टेस्ट पेपर्स भी हैं, बहुत सारा कुछ है। तो आप अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार से सारे वीडियोस देखते जाइए और जितनी बार भी देखना हो उतनी बार देखिए, क्योंकि ये 100% फ्री एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आपसे कुछ भी पेमेंट नहीं लिया जाता है। जो भी वीडियो जितनी बार आपको देखना है बिल्कुल टोटली फ्री, सारा कंटेंट टोटली अरेंज है, कहीं इधर उधर आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसीलिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.